कहते हैं कि जीवन में कुछ ऐसा करो जिससे आप जब इस दुनिया से विदा लें तो आपके चेहरे पर सुकून की मुस्कुराहट हो और पूरी दुनिया आपके जाने का शोक मनाए। इसलिए हम उनकी ये जीवनी लेकर आएं हैं ताकि आप उनके जीवन से कुछ सीख पाएं और अपने जीवन के उद्देशों को पूरा कर पाएं। उन्होंने अपने जीवन के द्वारा हमें ऐसी बात बताई है कि हम शायद ही कहीं और पढ़िया सीख पाते हैं। अगलता था। यहाँ पर सोने का तातपर कोई धातू से नहीं। एक समाज सुधारक या फिर समविधान निर्माता की ही आती है। या फिर भेदभाव के विरुद प्रकर आवाज उठाने वाले मसीहा के रूप में ही देख पाते हैं। पर बहुत कम लोग ही जानते हैं कि भारत की अर्थ विवस्था में भी उनका बहुत बड़ा योगदान है। एक माहिर एकॉनमिस्ट के तौर पर उन्होंने भारत की अर्थ विवस्था को सम्पून रूप से संभाला और उसे प्रगती की ओर बढ़ाया। इन्होंने पढ़ाई करते हुए कई डिग्रियां भी हासिल की जिससे ये पूरे विश्व में नंबर वन स्कॉलर बने। अपने आपको विकास के कारे में रात दिन लगाकर उन्होंने भारत को एक नई पहचान प्रदान की जिसके लिए इनको भारत रत्न पुरसकार से भी नवाजा गया। उनके जीवन पर प्रकाश डालते हुए कुछ ऐसे किस्से बताएंगे जिनको सुनकर आप में प्रेड़ना और कुछ कर गुजरने का जोश उत्पन्न होगा। और आप देश के विकास में अमबेडकर की जणे। बाबा भीमराव अमबेडकर जी का जन्म एक महार दलित परिवार में माउ मध्यपरदेश में हुआ था जिस जगा को आज डॉक्टर अमबेडकर नगर की नाम से जाना जाता है। उनके जाती को सब असपर्श या अंटचबल मानते थे। अब हम जानते हैं कि ये असपर्शिता होता क्या है। देखिए हिंदु समाज चार वर्णों में बाटा गया है। क्यों बाटा है इसका कारण हमें नहीं पता और ना ही हम इसको और दूर तक खीचेंगे। बस ये बात जान लीजिए कि ये सब सिर्फ अपनी सहुलियत के लिए हम मनुश्यों ने किया। हाँ तो चार वर्ण कुछ इस प्रकार हैं। ब्राम्भन, शत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये ठियरी आरिन काल के समय से चलिया रही है और उस समय लोगों को उनके पेशे से जाना जाता था। जैसे अगर किसी को वेदों और ग्रंथों का ग्यान हो तो उसे ब्रामभन मान लिया जाता था। दूसरी जाती होती है क्षत्रिय जो अपनी वीर्ता और साहस के लिए जाने जाते थे। इस वर्ण में जनमे लोग सैन्न कुशल्ता और शासक के रूप में जाने जाते थे। तीसरा वर्ण था वैश्य, जिसमें सब प्रजा या क्रिशी उत्पादक या व्यापारी होते थे, और शूद्र वो होते थे जो सेवा प्रदाता या नौकर हुआ करते थे. चिरकाल से चली आ रही इस विवस्था को ना बदले जाने के कारण अब जन्म से वर्णों का विभाजन होता है। विभाजित हो गया और इस तरह शूद्र भी इस विवस्था से अच्छूते नहीं रहे और उनमें भी मुख्य जाती और उपजाती होती गई जो बाद में जाकर देश के अलग-अलग कोनों में बस गई और अपना जीवन व्यापन करने लगी अंबेडकर जी ने भी ऐसी ही शूद्रों की एक उपजाती महार में जन्म लिया। अमबेडकर जी के जन्म के दौरान शूद्रों को ना ही सिर्फ असपर्श मानते थे बलकि उसके साथ-साथ उनको देखा और सुना भी नहीं जाता था। देश के एक छोर से दूसरे छोर तक स्वर्ण वर्ण के लोग शूद्रों पर अत्याचार कर उनकी दुर्दशा और निरादर करते थे। वर्ण में जन्में लोगों को मिलते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि अंबेटकर जी का जन्म महार परिवार में इंदौर की पास्थित महु में हुआ था। उनका पैत्रिक गाउं अंबावडी था जो की महराश्ट्र के रतनागिरी में मौजूद है। जब यूरोपियन भारत आए तो शुद्र परिवारों में से पोर्चुगीजों का पहला सामना कूंकन के महार परिवार से ही हुआ। उनके परिवार को फिर भी थोड़ी इज़त मिलती थी क्यूंकि उनको गाउं की देवी की पालकी उठाने का कारे सौपा गया था। कबीर जी द्वारा दिखाए और बताए गए रास्तों पर ही अंबेटकर जी का परिवार चलता था। उनके दिये गए मार्क दर्शन के कारण ही अंबेटकर जी ने अपना रास्ता चुना और समाज में बदलाव की लहर लेकर आए जो एक साधारन मनुष्य का कर पाना बहुत ही कठिन या असंभव था। उनकी फिलोसफी और कारियों में कबीर जी का बहुत बड़ा योगदान था। वो कबीर की जीवन शैली से प्रभावित होकर अपने कारे करते थे और उसमें सभल भी होते थे। मराठा काल के दौरान स्वर्ण जाती जैसे पाटिल, कुलकर्णी, नावी, देसाई और सुतार जैसी जाती वाले लोगों को एक मुख्य कार दिया जाता था और बदले में उन्हें लगान मुक्त जमीन दी जाती थी। पर जब अंग्रेज आये तो उन्होंने इस विवस्था को हटा दिया और गाउं के ऑफिसर को उनके कारे के बदले तनखा देने लगे। महार जाती के लोगों को तब भी उनकी योगिता के अनुसार कारे नहीं दिया जाता था। सिर्फ उन्हें प्रशास किये कार से दूर रखा जाता था। उसका असर ये हुआ कि स्वर्ण जाती के अफसर के मर जाने या उनका कारे काल खत्म हो जाने के बाद भी उनसे जमीन नहीं ली जाती थी। बस उस जमीन से थोड़ा सा लगान लिया जाता था और उनके बच्चों का समाज या गाओं के कारियों में कोई भी योगदान किये बिना ही उनको लाखों रुपे की मदद की जाती थी। और इसी प्रकार से दलत जाती पर अत्याचार होता था और स्वर्ण जाती के लोगों को बढ़ावा मिलता था। और दूसरी तरफ अंग्रेजों ने महार परिवार की कोई भी जमेदारी का खंडन नहीं किया। वो जो पहले से काम करते थे, मजदूरी करते थे, बाद में भी वही करते रहे। उन्हें किसी तरह की भी जमीन नहीं दी गई, बलकि वो लोग जहां रहते थे, उनकी जमीनों का लगान भी बढ़ा दिया गया। इसी तरह महार या दलित समाज की दुर्दशा होती गई। हजारों की संख्या में महार परिवारों ने बहुत कठिनाईयां उठाई। एक तरह से उनसे जबरन मजदूरी कराई जाती थी और उनका शूशन किया जाता था। इन सब के बावजूद भी महार परिवार का गाउं में बहुत बड़ा योगदान था। क्योंकि गाउं का सारा मेहनती काम इनहीं लोगों से कराया जाता था। उनका साहस, द्ररता, बहादुरी, वफादारी, सत्तिन निष्ठा जैसी अच्छाईयां गाउं की आबादी के लिए वर्दान थी। इन लोगों के बिना गाउं को सुचारू रूप से चला पाना बहुत मुश्किल था। गाउं में कोई भी लडाई जगडा होता था तो ये सरपंच की राय लेना पसंद करते थे। यहां तक इनको पंचायत में भी जगा नहीं मिली हुई थी और इनको बराबर में बैठने का अधिकार भी नहीं था। ये लोग अकसर जमीन पर ही बैठा करते थे। महार परिवार बहुत बड़े योद्धा के रूप में निकल कर आया। कहते हैं प्राचीन काल में ये लोग जंगलों में रहा करते थे। और वहां पर आने वाले हर खत्रे का बहुत ही साहस से सामना करते थे। शायद इसी लिए इन लोगों ने इतनी पीडा और अत्याचार सहे क्यूंकि इनको हर परिस्थिती में जीने का हुनराता था। चत्रपती शिवाजी जिन्होंने मुगलों को हराया था उन्होंने इनके साहस और सैनने कुशलता को परक कर अपनी सेना में इनको जगह दी थी। शिदनाक जो की एक महार सरदार थे उन्होंने सवाई माधोराव की सेना में बहुत बड़ा नाम कमाया। बाद में इस्ट इंडिया कमपनी ने भी पेशवा के विरुध लड़ने के लिए इन्हीं महार जाती का चुनाव किया। आजादी के बाद भी महार रेजिमेंट के लोगों ने सेना में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया। जिससे इनको सेना में एक अलग ख्याती मिली। हर लड़ाई में महार समाज ने अपने साहस, ताकत, बहादुरी और देश भक्ती का परिचे दिया। जितने भी महार अफसर थे उन्होंने अपनी जान की बाजी लगा दी देश को जिताने में। इतना अत्यचार सहने के बावजूद भी वतन परस्ती में लीन रहना किसी साधारन मनुश्र की बात नहीं। अंबेडकर जी के पूरवजों ने भी सेना में अपना वर्चस्व साबित कर अपने साहस का लोहा मनवाया है। अंबेडकर जी का चरित्र निर्मान इनहीं पूरवजों के साहस और बहादुरी की ही देन है। बाबा जी के दादा और पिता दोनों ने ही सेना में होते हुए अपनी वेरता और शौरे का सिक्का जमाया था। इनके पिता राम जी सकपाल ब्रिटिश इंडियनामी में थे। इनके पिता की पोस्टिंग मो कैंटोनमेंट इंदोर के पास थी। जो की उस समय सेंट्रल इंडिया और अब मध्य प्रदेश में है। उसी समय अंबेडकर जी का जन्म 14 अप्रेल 1891 में हुआ। ऐसा भी कहा जाता है कि अंबेडकर जी के जन्म के बाद राम जी सकपाल के कोई महान रिष्टदार ने ये भविश्यवानी की थी कि उनका पुत्र इतिहास रचेगा। डॉक्टर अंबेडकर जो राम जी सकपाल की 14 वी संतान थे का नामकरण पांडवों के एक भाई से प्रेरित होकर भीम रखा गया। उनकी माता का नाम भी भीमा भाई था। उनका मायका था मुरहद जो उस वक्त बॉम्बे के थाने में स्थित था। उनके परिवार का भी तालुक सेना से था। उनके ददिहाल और ननिहाल का संबंध सेना से होने के कारण वे भी साहस, शौर्य, वीर्ता, बहादुरी, करतव्य, निष्ठा और इमानदारी से भरे हुए थे। अंबेटकर जी के पिता राम जी सकपाल महु से 1893 में रिटायर होकर कौंकन के दापोली में आकर रहने लगे। पांच वर्ष की आयू में उन्होंने भीम का दाखिला उनके बड़े भाई के साथ दापोली के ही एक स्कूल में कराया। राम जी जो पेंशन पाते थे उससे उनका गुजारा नहीं चल पाता था। इसलिए उन्होंने सतारा जिले में दूसरी नौकरी करना शुरू कर दिया। अभी सतारा में रहते हुए उन्हें जादा दिन नहीं हुए थे कि अमबेटकर जी की मा का स्वरगवास हो गया। और परिवार की सारी जिम्यदारी रिटाइट सुबेदार के सिर पर आ गई। उस समय भीम महज छे वर्ष के आयू के थे। रामजी और भीमंबाई की 14 संतान में से सिर्फ तीन भाई और दो बहन ही जीवत रह गए थे। रामजी धर्म परायन होने के साथ साथ ही बहुत सक्त अनुशासक भी थे। उन्होंने अपनी संतानों को हिंदू ग्रंथों जैसे रामायन और महभारत की पंक्तियों को अच्छे से याद कराया और इसके साथ साथ कबीर और महराष्ट्र के साधूओं के भक्ती गीत भी मुझबानी याद कराये। जल्द ही भीम अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी करके हाई स्कूल में अपने बड़े भाई के साथ आ गए। उनके शिक्षा के दौरान उन्होंने बहुत सारी यातनाई सही और समाज में फैली जाती कूपरथा से भी वाकिफ हुए जिसने उनके मासूम से मस्तिश्क प में कैशियर के तौर पर कारे रत थे। वे ट्रेन से सफर करके मसूर स्टेशन पर पहुँचे जहां पर उन्होंने रामजी से मिलना था। उन्होंने घंटों अपने पिता का इंतजार किया पर वो नहीं आये शायद उनके पिता तक उनके आने की चिठी नहीं पहुँची थी तो उन्होंने एक बैल गाड़ी की ताकि वो अपने पिता तक गोरे गाओं पहुच जाएं। बाद में बैल गाड़ी खीचने वाले चालक जो की एक स्वर्ण वर्ण का था उसको पता चला कि उसकी सवारी दलित और असपर्श है तो उसने दोनों भाईयों को गाड़ी से वहीं पर ही उतार दिया। जब उन्होंने दुगना भाड़ा देने का वादा किया तब जाकर चालक ने आगे चलने के लिए हां कहा। और वो भी इस शर्त पर कि बैल गाड़ी भीम के बड़े भाई चलाएंगे और वो पैदल चलेगा। दोनों भाईयों को शाम से लेक तयार नहीं था। एक दलित परिवार में जन्म लेने के कारण यदि भी उन्हें बहुत अनादर और अपमान जहेलना पड़ा। पर उनकी किस्मत अच्छी होने के कारण इसके साथ ही उन्हें कई महान और ग्यानी स्वर्ण लोगों की दया, कृपा और अनुकमपा भी मिली उन्हीं के जीवन से एक उदारन लेते हैं। एक दिन उन्होंने अपने सहपाथी से शर्त लगाई और जोरदार बारिश में भी उन्होंने घर से स्कूल तक का सफरत पूरा किया। उनके एक ब्राम्हन अध्यापक जिन्होंने भीम को बारिश में कपकपाते देखा और उन वो भीम को अपनी संतान जैसा मानते थे और उन्हें बहुत प्यार करते थे। वो अपना लंच भी भीम के साथ ही खाते थे। भीम का असली नाम भीम राव सकपाल था पर उनके अध्यापक की दया भावना के कारण ही भीम ने सकपाल से अंबेडर उपनाम अपना लिया। इसलिए वो अब अमबेड कर नाम से जाने जाते हैं। जब भीम दस वर्ष की आयू में पहुँचे तो उनके पिता ने दूसरी शादी करने का मन बनाया। स्वभाविक था कि भीम को उनके पिता का ये निर्ने अच्छा नहीं लगा। तो उन्होंने अपने पिता से अलग होकर स्वतंत्र जीवन बिताने का निश्चे किया। उन्होंने सोच लिया था कि चाहे बॉम्बे मिल में कोई छोटी मोटी नौकरी करके अपना काम चला लेंगे। उन्होंने अपने रिष्टदार से पैसे चुरा कर बॉंबे निकल जाने का भी सोचा, पर कहीं न कहीं उनकी अंतरात्मा ने इस बात की गवाही नहीं दी, फिर उन्हें समझ आया कि उनको अपनी पढ़ाई के जरिये ही संसार में नाम कमाना है, उसी दिन से वो एक और महनती चात्र की तरह पढ़ाई करने लगे, और इस तरह से वो अपने अध्यापकों के और भी प्यारे होते चले गए, जल्दी उनका परिवार बॉंबे में आकर एक चॉल में रहने लगा, बहुत सारे परिवार जुंड में अभाव में रहने लगे थे, बॉंबे आने के बाद भीम और उनके भाई ने मराठा हाई स्कूल में दाखिला ले लिया, जबसे वो बॉंबे आकर रहने लगे तब से भीम की पढ़ने की इच्छा और तीवर होती गई, उनके पिता ने भी भीम की पढ़ाई की इच्छा में बहुत साथ दिया, और उन्हें पूरा सही योग दिया, वो तो इस हद तक आ गए थे कि उन्होंने अपनी दोनों विवाहित पेटियों से भीम की किताबें खरीदने के लिए पैसे उधार मांगे, उसके कुछ समय बाद भीम के पिता ने उन्हें एलफिंस्टन हाई स्कूल में दाखिला करवाया, जो कि बॉंबे का स इसक एलफिंस्टन स्कूल भी अस्परशिता के अंधकार से अचूता नहीं था, भीम को संस्कृत पढ़ने की बहुत ललक थी, पर दलित होने के कारण उन्हें परशन पढ़ने पर मजबूर किया गया, क्योंकि उस समय का मानना था कि संस्कृत सिर्फ ब्राम्हन या स्वर् के लोग ही पढ़ सकते हैं, बाद में भीम ने अपने द्रिर संकल्प के चलते ही संस्कृत पढ़ी, जिस संस्कृत को उनको पढ़ने नहीं दिया गया था, वे उसमें ही सबसे बड़े स्कॉलर बने, दलित परिवार से तालक रखने के कारण उनको बहुत सारी परेशानियो का सामना भी करना पड़ा, पर इसके बाद भी उन्होंने मैट्रिक रिलेशन की परिक्षा 1907 में एलफिंस्टन हाई स्कूल से पास की, उन्हें सबसे जादा अंक पर्जिन में मिले थे, उस समय के दौरान गरीब, जरूरतमंद और योग्य चात्रों के लिए कोई भी हॉस् नहीं उपलब्द था, उन्हें कोई दिशा दिखाने वाला भी नहीं था, पूरे जिले में कुछ ही स्कूल और कॉलिज थे, जो की बड़े शहरों जैसे पुने और बॉंबे में स्थित थे, यहां तक जो अमीर चात्र थे या फिर जो स्वर्ण वर्ण के थे, वो लोग भी अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते थे, तो आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि जो गरीब और दलित समाज के जात्र थे, उनके लिए आगे पढ़पाना कितना चुनोतियों भरा रहा होगा, किसी दलित समाज में जन्म लेकर इतने आगे तक आना, और इतनी प समाज के लिए भी बड़ी बात थी, क्योंकि किसी ने सदियों से चली आ रही प्रथा के खिलाफ जाकर पूरा इतिहास बदल कर रख दिया था, और इस अवसर को उनके समाज ने बहुत जोरों शोरों से मनाया था, महराश्टर के समाज सुधारक S.K. बोले से भीम की मीटिं नात थे, उनकी अक्सर भीम से मुलाकात हो जाया करती थी, और उसके बाद वो दुनों साथ में घंटों पढ़ाई करते थे, किलोशकर भीम से इतने प्रभावित हो गए कि उन्होंने भीम को अपनी पुस्तक संकलन से किताब लेने का भी मौका दिया, और उन्होंने अपनी लिखी गई पुस्तक लाइफ अफ गौतम बुद्ध भी भेट की, इस पुस्तक का भीम पर गहरा प्रभाव पढ़ा, और इसी किताब ने उनको हिंदू से बुद्धिस्ट में बदल दिया, उस समय के रिवाज को निभाते हुए भीम का विवा उनके हाई स्कूल पास करने के बाद ही कर दिया गया, भीम की आयू उस वक्त सोलह वर्ष की थी, और उनकी पतनी की आयू महज नौ वर्ष थी, जिनका नाम रामी था, जो बाद में जाकर रमाबाई हो गया था, कम उमर में शादी हो जाने के बाद भी उनकी पढ़ने की इच्छा कम नहीं हुई, अपि कहते हैं, जीवन आपका हर गड़ी, हर पल इमतिहान लेता है। ऐसा बाबा साहिब के साथ भी हुआ, एलफिंस्टन कॉलिज से इंटरमीडियेट की परिक्षा पास करने के बाद, उनके पास आगे की परिक्षा पास करने के लिए बिलकुल भी पैसे नहीं बचे थे। तब उनसे मुलाकात की। बढ़ोदा के महराज ने बहुत पहले ही गाउं में ये आदेश दे दिया था कि अगर किसी भी दलित को अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए या फिर आगे पढ़ने के लिए मदद चाहिए तो वो हमेशा तत पर रहेंगे। खिलोसकर की याचना से महराज भीम से मिले और उनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जिनके उत्तर से निश्चित होकर उन्होंने भीम को आगे की पढ़ाई जारी रखने का आदेश दिया और उनकी आर्थिक सहायता करने का भी आश्वासन दिया। भीम को पच्चीस रुपए हर माह मिलते थे जो क उस समय में बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी। उसके बाद भीम अपनी आगे की पढ़ाई बिना किसी बाधा के करते चले गए। महराजा द्वारा दी गई आर्थिक सहायता से उनके परिवार ने पटेल में एक दो कमरे का अपार्टमेंट खरीद लिया। भीम जी को एक अलग से कमरा मिला हुआ था जिसमें वो सिर्फ अपनी पढ़ाई किया करते थे। उन्होंने अपना बिये 1913 में पास किया। बिये करने के बाद उन्हें बड़ोदा स्टेट आर्मी में लेफटिनेंट की पोस पर तैनाती मिली। लेकिन बदकिस्मती ने उनका साथ नहीं चोड़ा। जनवरी 1913 में उनके नौकरी जॉइन करने के 15 दिन बाद ही उनके पास टेलिग्राम आया जिसमें उनके पिता की बीमारी के बारे में लिखा था। उनका पिता के प्रतीस्तने इतना जादा था कि अपनी नौकरी की परवाह ना करते हुए वो बॉम्बे रवान हो गए। वहां जाकर उन्हें पता चला कि उनके पिता की तबियत बहुत खराब है। उनके पिता उस वक्त मृत्यू के करीब पहुच चुके थे। दो फरवरी 1913 में उनके पिता का देहां थो गया। अपने पिता को खो देने का गम भीमराव जी बरदाश नहीं कर पा रह थे। उन्होंने अपने पिता को हमेशा जीवन के लिए लड़ते देखा। उनके साहस और परिश्रम के कारण ही आज उनकी संतान इस मुकाम पर पहुची थी। हमेशा कठनाईयों का डट कर सामना करना और अपने मनुबल को हारनी ना देना ये सब उनको उनके पिता नहीं साहस भी देकर इस दुनिया से अलविदा लिया। वो अपने पीछे अपने विरासत के तौर पर अपने पुत्र को छोड़ गए। कर बॉम्बे नहीं जाते। वो बड़ोदा वाली नौकरी ही करते रहते और जादा से जादा स्टेट के प्राइम मिनिस्टरशिप तक प्रमोट हो जाते। और दलित परिवार से आने के कारण इतना कर लेना ही उनके लिए सपनों से कम नहीं था। पर नियती ने भीम के लि अमेरिका की कुलंबिया यूनिवर्सिटी भेजना चाहते हैं और उसका पूरा खर्चा वो खुद उठाएंगे। इसको सुनकर भीम के तो जैसे भाग गे ही खुल गए हों। उन्होंने महराज से बाहर जाकर पढ़ाई करने की इच्छा जताई। महराज तो पहले से ही भ अगरिमेंट में हस्ताक्षर की जिसमें लिखा था कि वो अमेरिका जाकर बताए गए विशे से पढ़ाई करेंगे और पढ़ाई पूरी खत्म करके कुलंबिया यूनिवर्सिटी से लोटने के 10 साल बाद तक अपने प्रांत के विकास में लग जाएंगे। ये घटना भीम वाशिंटन की लीडर्शिप में नौथ अमेरिका भी उस समय फलने फूलने लगा था। स्टैच्यू अफ लिबर्टी की तरह ही यूनाइटेट स्टेट्स ऑफ अमेरिका एक ताकतवर संयुक्त और लिब्रल हो गया था। जॉर्ज वाशिंटन, इब्राहम लिंकन, तॉमस जेफिर्सन और नीग्रो लीडर बुकर टी वाशिंटन के साहस और पराकरम ने लोगों पर जादू सा कर दिया था। उस समय अमेरिका सच में सपनों की नगरी बन चुका था। जुलाई 1913 के तीसरे सब्ताह में नई उमीद और उमंग लिये भीमराव जी न्यू यॉक पह साथ रहने लगे। और ये दोस्ती कब जीवन भर के साथ में बदल गई इसका उन्हें पता भी ना चला। जीवन में पहली बार भीम अस्परशिता के भूत से आगे निकल पाए। वो जब तक कॉलंबिया युनिवरसिटी में रहे उन्होंने देश के विकास के बारे में ह सोजा। उनका ज्यान का भंडार बढ़ता गया और वो समय समय पर उसे औरों में बांटते गए। एक बार उन्होंने अपने पिता के मित्र को चिठी लिख कर बताया कि नारी शिक्षा कितनी महत्वपूर्ण है और वो कैसे देश के विकास और तरक्की में सहायता कर सकती है भीम जी के मन मस्तश्क पर बस पढ़ाई का ही भूत सवार था फिर चाहे जो भी परिस्थिती हो चाहे जो भी कठिनाई आये वो उसको पार करके आगे बढ़ते रहते थे महान लोगों की एक निशानी होती है कि वो कभी अपना समय व्यर्थ के कामों में नहीं लगाते थे और यही भीम राव जी भी करते थे उन्होंने अपना सारा समय सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के नाम लिख दिया था पढ़ाई के साथ साथ उनकी उनके परिवार की तरफ भी कुछ जिम्मेदारियां थी इसलिए वो अपने स्टाइपिंड से कुछ पैसा अपने परिवार को भिजवा दिया करते थे भीम राव जी ने कठिन और अलग विशियों जैसे Political Science, Moral Philosophy, Anthropology, Sociology और Economics चुन रखे थे जिसको पर्धे में वो 18-18 घंटे बिता दिया करते थे 1915 में उन्हें MA की डिगरी उनकी लिखी Thesis Ancient Indian Commerce के लिए दी गई थी इसके साथ ही उन्होंने अपने Anthropology विशे के लिए एक पेपर भी लिखा जो Caste in India, Their Mechanism, Genesis and Development नाम से प्रसिद्ध हुआ जून 1916 में The National Dividend of India, A Historical and Analytical Study नाम से Thesis लिख कर PhD की डिगरी हासिल की Columbia University से पढ़ाई पूरी करने के बाद भीम New York छोड़ कर लंदन चले गए October 1916 में उन्होंने Barrister की पढ़ाई के लिए दाखिला लिया साथ ही साथ London School of Economics से वो Economics की पढ़ाई करने लगे बढ़ोदा के महराज फिर से भगवान के रूप में सामने आए और उन्होंने भीम को आगे की पढ़ाई जारी रखने की अनुमती दी और England में रहने का पूरा खर्चा भी उन्होंने ही उठाया पर बढ़ोदा के दीवान को ये बात कुछ भाई नहीं इसलिए उन्होंने भीम को लंडन से बुला कर अपने प्रांत की सेवा करने का आदेश दिया भीम को लंडन से अपनी पढ़ाई बीच में रोक कर लोटना पड़ा पर लोटने से पहले अपने अध्यापक डॉक्टर एडविन क्यानन की सलाह से उन्होंने आगे की पढ़ाई आने वाले चार वर्षों में पूरी करने का समय मांगा उनके अच्छे वेवहार और ग्यान को देखते हुए लंडन स्कूल ओफ एकनॉमिक्स ने उन्हें ये अनुमती प्रदान की 21 अगस्त 1917 को भीम राव बॉम्बे वापस आ गए ये वो समय था जब भारत बहुत कठिनाई से जूज रहा था सितंबर 1917 को वो बरौदा आए बरौदा के महराज इनको इसलिए वित्मंत्री बनाना चाहते थे ताकि इन्हें प्रशासन में कुछ अनुभव हासिल हो उन्होंने शुरुवात इनको मिलिटरी सेक्रेटरी बनाने से की हाला कि ये पद इन्होंने अपनी पढ़ाई के दम से हासिल किया था पर अस्परशता ने फिर भी इनका पीछा नहीं छोड़ा वहां के चपड़ासी ने भी इन्हें पानी देने से इनकार कर दिया था कोई भी होटेल इनको आश्रे नहीं देना चाहता था इन्होंने इस विशे पर बडौदा के महराज को जिठी लिखी उन्होंने ये बात दीवान को बताई पर कोई भी इस विशे पर निर्ने लेने में असमर्थ थे बहुत ज़ादा हताश होकर भीम ने वहां से चले जाने का फैसला किया और नवंबर में वो बॉम्बे वापस आ गए इसके बाद इनकी सौतेली मा का भी निधन हो गया बॉम्बे लोटने के बाद इनकी मुलाकात कोलापुर के राजा शाहु महराज जी से हुई ये भी जाती प्रथा के जंजीरों को तोड़ कर सब को एक बराबर करना चाहते थे महराज जी से मिलना उनकी जिंदगी में फिर से नया मोर लेकर आया ना ही सिर्फ महराज ने अपने शासन में एक दलित को रखा था बलकि साथ ही दूसरे दलितों की पढ़ाई रहने खाने की विवस्था का भी ध्यान रखते थे यहां तक की उन्होंने पूरे समाज के सामने दलितों के साथ बैठ कर भोजन तक ग्रहन किया था ताकि वो जातिवाज जैसी कूप रथा का खंडन कर सकें और उनकी प्रजा में एक नया पैगाम पहुँचे 1919 में महराज भीम से आग्रह करके अर्ध मासिक पेपर भी छपवाने लगे थे जनवरी 31, 1920 को पहली बार उनका पेपर निकल कर आया था जिसका नाम मूक नायक था इस पेपर के एडिटर ना होते हुए भी भीम ने इसका पूरी तरह से समाज में पहली कूप्र था ना इनसाफी और यातनाओं को जनता के सामने रखने के लिए प्रयोग किया अंबेडकर जी ने नवंबर 1918 में गवर्णमेंट सिडनहेम कॉलेज ओफ कॉमर्स एंड इकनॉमिक्स में प्रोफेसर की भी नौकरी की उनका मुख्य उद्देश पैसे बचा कर लंडन स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरा करने का था और वो जो पैसे बचाते थे वो अपनी पतनी को भीच दिया करते थे जुलाई 1920 में अमबेटकर ने परियाप्त पैसे बचा कर और कोलापुर के महराज से सहायता प्राप्त करके लंडन अपनी पढ़ाई पूरी करने चले गए उनके लंडन जाने में उनके मित्र नवल भठेना का भी बहुत बड़ा हाथ था क्यूंकि इन्होंने भी भीम को पाँच हजार रुपए उधार के तौर पर दिये थे लंडन में भी उनकी जिंदगी कम कठिन नहीं थी वो जहां पर पेइंग गेस्ट के तौर पर रहते थे वहां की मकान मालकिन बहुत ही निश्ठुर औरत थी वहां का सुभए का नाश्टा और रात का खाना भीम की भूक को मिटाने में असमर्थ था उनके पास इतने पैसे भी नहीं होते थे कि वो बाहर कहीं कुछ खा लें भीम की पढ़ाई करने की इच्छा इतनी तीवर थी कि उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पढ़ता था कि उनका पेट भरा है या नहीं वो ट्रेन से सफर करने के बजाए पैदल यात्रा किया करते थे ताकि उनके पैसे कम खर्च हों समय समय पर उनके दोस्त नवल भठेना भी उनकी आर्थिक सहायता कर दिया करते थे लंडन में की गई रीसर्च से उन्होंने प्रोविंशल डीसेंट्रलाइजेशन और इम्पीरियल फाइन्स इन ब्रिटिश इंडिया थीसिस लिखी जिसके लिए उन्हें Master of Science की डिगरी भी जून 1921 को दी गई अगले ही साल उन्होंने University of London के लिए एक और थीसिस लिखी वो थीसिस लिखने में इतने मश्गूल हो गए कि उनके पास बैरिस्टर की पढ़ाई करने का बिलकुल भी समय नहीं बचा इसलिए वो परिक्षा में भी नहीं बैट पाए उन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई के लिए University of Bond का भी भ्रमन किया उन्होंने अप्रेल 1922 से लेकर मई 1922 तक Bond University में अपने दाखिले की सारी आपचारिकताईं कर ली और फिर वो लंडन वापस आ गए उनकी थीसिस ने लंडन युनिवरसिटी में तहलका मचा दिया था क्योंकि उन्होंने इंडिया में ब्रिटिश फिसकल पॉलिसी की कड़ी निंदा और आलोचना की थी इसलिए उनको University of Bond से मार्च 1923 में लंडन बुला लिया गया और उनके प्रोफेसर डॉक्टर एडविन कैनन ने उनको फिर से थीसिस लिखने के लिए बोला पर उनकी आर्थिक स्थिती ऐसी नहीं थी कि वो लंडन में जादा समय के लिए ठहर पाएं इसलिए वो फिर Bombay वापस आ गए उनका परिवार भी आर्थिक तंगी से जूज रहा था अप्रेल 1923 में उन्होंने फिर से अपनी थीसिस लिख कर डॉक्टर एडविन कैनन को भीजी इतनी कठनाई के बावजूद भी अब तक भीम राव ने अपनी पढ़ाई से इतनी योगिता हासिल कर ली थी जो उनके स्वर्ण वर्ण के समकालीन विक्ती भी हासिल नहीं कर पाये थे ये सब सिर्फ उनके परिश्रम और इच्छा शक्ती के कारण ही संभव हो पाया था पस्चिमी शिक्षा के बावजूद वो अपनी भारतिय मिट्टी से जुड़े रहे और अपना सारा जीवन अपनी मात्रि भूमी के विकास में ही लगा दिया घर वापसी अंबेड कर अप्रेल 1923 को भारत आए इंग्लेंड, अमेरिका, जर्मनी से सर्वोत्तम पढ़ाई करके लोटने के बाद भी भीम की आर्थिक स्थिती में सोधार नहीं आया था आखिर में उन्होंने ये निर्ने लिया कि वो बैरिस्टर की नौकरी कर लें ताकि वो समाज की सेवा भी कर पाएं और अपनी पैसों की जरूरतों को भी पूरा कर पाएं उनकी आर्थिक स्थिती इतनी खराब थी कि उनके पास वकील का लाइसेंस लेने तक के पैसे नहीं थे। नवल भठेना फिर भगवान के रूप में सामने आये और उन्होंने भीम को लाइसेंस के लिए पैसे दिये और इस तरह उन्होंने अपनी बैरिस्टर की प्रैक्टिस जून 1923 में शुरू की। इतने योग्य वकील होने के बाद भी भीम को कोई अपना केस नहीं देना चाहता था क्यूंकि वो दलित परिवार से आते थे। जो देते भी थे वो बहुत गरीब और लाचार तबके के लोग थे जिनसे भीम को जादा पैसे नहीं मिल पाते थे। कभी कभी ये सारी स्थिती उन्हें बहुत निराश कर देती थी पर उनकी इच्छा शक्ती और बहादुरी उन पर हावी हो जाती थी। उस समय ये अफवाह फैली थी कि ब्रिटिश राज होने के कारण अगर किसी को केस जीतना है तो उसे यूरोपियन बैरिस्टर को ही नियुक्त करना पड़ेगा क्यूंकि कोर्ट में सारे ही जज यूरोपियन ही थे। असपर्श होने के कारण स्वर्ण वर्ण के वकील भी भीम जी से कोई संबंध नहीं रखना चाहते थे। शुरुवात में उन्हें छोटे मोटे केसेज लड़कर ही काम चलाना पड़ा। जब भीम ने अपनी प्रैक्टिस शुरू की तो उस समय बहुत सारे कारकों की वज़ा से भारत की नियती बदल रही थी। बॉंबे और उसके आसपास बहुत सारी टेक्स्टाइल मिलों के स्थापना की जा रही थी। गांधी जी के द्वारा आजादी की धीरे धीरे चिंगारी को भी हवा मिल रही थी। अगस्त चार उनीस सो तेईस को बॉंबे लेजिसलिटिव कांसिल द्वारा क्रांती की गई जिसको आगे श्री एसके बोले ने बढ़ाया। कांसिल ने ये सिफारिश की जितने भी सारवजनिक स्थान हैं, कुवा, धर्मशाला और जितने भी सरकार द्वारा निर्मित स्कूल, कोर्ट, ऑफिस या डिस्पेंसरी हैं, उसका इस्तिमाल दलित और असपर्च लोग कर सकते हैं। सितंबर 11, 1923 को एक आदेश, Government of Bombay Presidency ने पारित किया और Legislative Council को कहा कि जितनी भी सरकारी संस्थाएं हैं, वो आम जनता को इस Act को सुईकार करने और मानने के लिए प्रेरित करें। उसी के साथ साथ, अंबेटकर जी ने भी दलित विकास के लिए आंदोलन करना शुरू कर दिया था। उनके उत्थान को बढ़ावा दे पाए। के गुजराती हिंदू थे और अपने समय के बहतरीन लॉयर। सभा के वाइस प्रेजिडेंट एक उम्दा लोगों का समुह था जिसमें एम निसिम, रुस्तम जी जिनवाला जो की एक पारसी वकील थे, जी के नरिमन, आरपी परांचपे, वीपी चवन और बीजी खेर शामिल थे। अंबेडकर जी मैरेजिंग कमीटी के चेर्में थे, कई और आंदुलन इसी सभा की तरह ही परस पर चल रहे थे, पर उनमें और अंबेडकर जी के आंदूलन में ये फर्क था कि अंबेडकर जी असपरशिता को जड़ से उखार फेंकना चाहते थे, और दूसरी सभी बाल व वह जैसी कूपरता पर जादा जोर दे रही थी। अम्बेटकर जी का मानना था कि अस परशिता को तभी हटाया जा सकता है जब हम उसकी जड़ से सुधार करें। इसके लिए उनका कहना था कि हिंदू समाज का फिर से गठन करना होगा। सिर्फ उनके साथ सारवजनिक खाना खाने और उनके प्रती दया जता कर ही काम नहीं चलेगा। हिंदू समाज में जातिवाद में सुधार करना होगा। जातिवाद सोच को हटाना होगा। सिर्फ ब्राम्भन ही पंडित नहीं बन सकते। हिंदू ग्रंथों का मान की करण जैसे सुधार इत्यादी हाला कि महात्मा गांधी और अमबेड करजी दूनों ही असपरशिता को मिटाना चाहते थे पर दूनों के प्रयास अलग-अलग थे महात्मा गांधी जहां सारवजनिक स्थानों में दलित के साथ खाना खाकर उनके साथ हाथ मिलाकर इसको मिटाने का प्रयत्न कर रहे थे जबकि अमबेड करजी इसको जड़ से ही मिटा देना चाहते थे पर दोनों का उद्देश एक ही था भले ही उनके रास्ते अलग थे पर दोनों एक ही मनजिल पर पहुँचना चाहते थे अधिकारों का संखर्ष बहिश्कृत हित कारणी सभा ने कई उपयोगी योजनाएं तयार की जिसमें दलितों के विकास और उन्नती को ध्यान में रखा गया सभा ने दलित छात्रों के रहने के लिए हॉस्टल विवस्था उनके कपड़े, बुक, कौपी और खाने का भी बंदुबस्त शोलापुर में कराया शोलापुर नगरपालिका ने हॉस्टल के मेंटेनिंस के लिए 40 रुपे देने का भी वादा किया सभा ने अंबेटकर को एक मंच प्रदान किया जिससे वो गाउं गाउं जाकर दलितों को जागरुक करें और उनके अधिकारों से वाकिफ कराएं उन्होंने प्रोविंशिल डिप्रेस्ट क्लासेज कॉन्फरेंस जो की निपाणी बॉंबे प्रेजिडेंसी में हुई में भाग लिया और उन्हें गाइड भी किया इन्होंने रॉयल कमिशन ओन इंडिन करंसी और फाइनांस पर एक लेक लिखा और भारत के गोल्ड एक्सचेंज की आलोचना भी की जो की रॉयल कमिशन के अंतरगत आती थी जिसके लिए रॉयल कमिशन ने इनका इंटरव्यू भी लिया इवी रामा स्वामी नैकर जो एक गैर ब्राम्हन लीडर थे उनके द्वारा सत्यागरह भी ट्रैवन कॉर में लॉंच हुआ जिससे ट्रैवन कॉर के रूलर ने ये आदेश 1925 में पारित किया कि दलित भी उन सडकों का प्रयोग कर सकते हैं जो सरकार द्वारा बनाई गई है एक और संसनी घटना घटी जब एक दलित विक्ती मुर्गेशन ने मदरास के एक हिंदू मंदिर में जाकर पूजा अर्चना की फिर उसके खिलाफ एक केस भी दर्ज हुआ जिसने दलितों को हिला कर रख दिया भारत के पहले गवर्णर जनरल श्री सी राजगुपालचारी उस समय कोर्ट में मौजूद थे जब मुर्गेशन का ट्रायल चल रहा था हाला कि वो केस की पैरवी नहीं कर रहे थे फिर भी उन्होंने मुर्गेशन के अधिकारों की रक्षा कर उसको केस से बाइज़त बरी कर दिया उसी समय अंबेटकर के नाम का भी धीरे-धीरे डंका बजने लगा था उन्होंने 1926 में तीन गैर ब्राम्हन लीडर की केस की पैरवी की जिसमें उन पर ये इलजाम लगा था कि वो ब्राम्हनों को बदनाम कर उनके खिलाफ पैम्पलिट बटवा रहे थे इसी की पैरवी करते हुए अंबेटकर ने ये केस लड़ा और इसमें विजय भी हुए अब तक भीमराव जी प्रख्यात वकील और समात सुधारक बन चुके थे पर अभी भी वो उसी चौल में रह रहे थे जिसमें जरूरत की बहुत कम सुविधाएं थी कहते हैं आप कहीं भी और चले जाएं पर आपका इतिहास हमेशा आपके साथ ही रहता है अंबेटकर जी भी अपने दलित होने का बोज उठाते रहे उनके सुयोग्य होते हुए भी उन्हें सिदनहम कॉलेज के प्रंसिपल का पदभार नहीं मिला किलोसकर के सिफारिश के बावजूद भी उन्हें कॉलेज का प्रंसिपल नहीं बनाया गया हाला कि जून 1925 से 1928 तक उन्होंने बाटली बोई अकाउंटेंसी ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट में पार्ट टाइम मरकेंटाइल लॉग के टीचर की भूमिका निभाई उसी अंतराल में उनकी पत्नी ने उनके पुत्र राजरतन और पुत्री इंदू को जन्म दिया इंदू की मृत्यू तुरंथ ही हो गई थी इधर रमाबाई की तबियत भी खराब होने लगी तो अंबेटकर ने सोचा कि रमाबाई को उनके पैत्रिक स्थान पर पहुचा दें दुर्भाग्यवश अंबेटकर की पुत्र राजरतन की भी 1926 में मृत्यू हो गई जन्वरी 1927 अंबेटकर जी ने एक सभा संबोधित की जिसमें ऐसे दलितों की समस्या रखी जिनको वर्ल्ड वार वन में भाग लेने के बाद भी असक्षम घोशित कर दिया गया था बाद में गवरंडमेंट ने इसको भी हटा दिया जन्वरी 1927 को बॉंबे के गवर्नर ने अंबेटकर को लेजिसलेटिव काउंसिल का मेंबर बनने के बाद तो दलितों के जीवन में क्रांती सी आ गई थी अब जो आंदोलन कागजी थे उनको जीवन्त करने का समया गया था बोले आंदोलन जो पास हुआ था उसका उप्योग अभी तक बस कागजी ही था पर उनके मेंबर बनने के बाद भीम ने ये सुनिश्चित किया कि उस आंदोलन का सब अनुसरन भी करें जो टैंक कागजों में दलित के लिए खोल दिये गए थे ताकि वो शुद्ध पानी पी सकें असल में उच्च जाती के हिंदूओं के डर से दलित उसका इस्तिमाल नहीं किया करते थे पर अब वो टैंक दलितों के लिए खोल दिये गए थे और स्वर्णवर्ण के लोग कुछ कह भी नहीं सकते थे उन्होंने एक कॉन्फरेंस में दलितों को संबोधित करते हुए कहा कि उनको अपने अधिकार के लिए लड़ना चाहिए सिर्फ उच्च जाती का बचा हुआ खाना नहीं खाना चाहिए अच्छी शिक्षा प्राप्त करनी चाहिए उन्होंने गुजारिश की कि मिलिटरी में दलितों पर जो बैन लगा है उसे भी हटाया जाए उनकी आर्थिक स्थिती ठीक की जाए उन्हें अफसर दिये जाएं उन्होंने एक शान्ती पूर्ण तरीके से मार्च भी निकाला जिसमें टैंक से पानी लिया गया इस बार दलितों ने इसमें बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और अपने अधिकार सब के समक्ष रखे कॉन्फरेंस खत्म करने के बाद वो अपने बंगले पर चले गए जहां वो ठहरे हुए थे इधर कॉन्फरेंस के पंडाल में कुछ उपद्रवी व्यक्तियों द्वारा दलितों की पिटाई भी हुई और जब अमबेडकर जी ये देखने आए तो उन उपद्रव्यों ने भीम को भी घेर लिया पर भीम ने निडर होके अपनी बात रखी इस घटना ने अमबेडकर के जीवन को बहुत प्रभावित किया उनके बड़े भाई उनकी सुरक्षा के लिए बहुत चिंतित रहते थे और उन्हें अपने काम से काम रखने की सलाह दिया करते थे आगे चल कर उन्हें ये ग्यात हुआ कि जन साधारन को जागरुक करना कितना जरूरी है इसके लिए इन्होंने बहिश्कृत भारत की स्थापना की जिसमें इन्होंने अर्धमासिक पत्रका को अपनी आवाज का जरिया बनाया ये पत्रका ना ही सिर्फ दलितों को उनके अधिकारों और देश में क्या चल रहा है उसके बारे में बताती थी बलकि उच्च जाती के हिंदूओं को भी संदेश देती थी कि अब दलित बीहड समाज का हिस्सा नहीं है उन्हें भी कुछ ग्यान है वो अब डरेंगे नहीं और दबेंगे नहीं उनका मानना था कि जाती वाद नहीं जाएगा जब तक हम हिंदू समाज की फिर से रचना नहीं करेंगे वरना तो दलित या शूद्र चिरकाल तक शूद्र ही रहेंगे और ब्राम्हन बिना ग्रंथों का ग्यान रखे ब्राम्हन ही रहेंगे हिंदू समाज का वरगी करण उनके ज्ञान और प्रोफेशन के आधार पर होना चाहिए, जन्म के आधार पर नहीं और जिस दिन दलितों ने अपना आत्म सम्मान और आजादी प्राप्त कर ली, उस दिन से वो देश को बहुत कुछ दे पाएंगे जैसे उनका ज्ञान, साहस, बल इत्यादी और देश की तरक्की और आगे बढ़ती रहीगी कुछ ही दिनों में ब्रिटिश सरकार द्वारा नियुक्त की गई, इंडियन स्टाचिटरी कमिशन जिसका नेत्रित्व सर जॉन साइमन कर रहे थे, वो 1928 फरवरी में बॉम्बे पहुची एक कॉंफरेंस रखी गई, जिसमें पंडित मोतिलाल नहरू को कॉंस्टिटूशन बनाने के लिए बोला गया, उन्होंने वैसा ही किया, पर बाद में पता चला कि नहरू ने जो समविधान बनाया था, उसमें हिंदू मुसलिम को जोडने पर जाधा ध्यान दिया गया था, क्यूंकि उस समय हिंदू मुसलिम में फूट की चिंगारी सुलगने लगी थी, और उसका धुआ जन जन के पास जाने लगा था, पंडित जी को लगा कि बाहरी तत्व कहीं इसका फाइदा न उठा लें, इसलिए उन्होंने ऐसा समविधान बनाया जिसमें दोनों को जा सके, बाद में अंबेडकर जी को ग्यात हुआ कि इसमें तो डलितों पर जादा ध्यान ही नहीं दिया गया, इसलिए पंडित जी का बनाया गया समविधान आलोचना का पात्र बन गया, शाला कि इसमें उनकी जाधा गलती नहीं थी, क्यूंकि उन्होंने डलितों के प्रवेश नहीं मिला पर ये लोग वहां से नहीं हटे और मंदिर के गेट के सामने ही पालती मार कर बैठ गये और भजन कीरतन करने लगे नहीं उच्च जाती के हिंदू इनको मंदिर के अंदर आने देना चाहते थे नहीं ये अपना सत्याग्रह तोड़ना चाहते थे तब किसी ग्यानी पुरुष ने इसके बीच का रास्ता निकाला और भगवान राम की मूर्ती को एक रत में रखकर इन लोगों ने यात्रा निकाली इन सारी चीजों का असर अंबेडकर जी के स्वास्ते पर पड़ा और वो एक सभा को संबोधित करते हुए बेहोश होकर गिर गए और ये बताया जाता है कि बेहोशी के हालत में भी वो बस समाज के कल्यान की बातें और उनके सपनों को ही बुद्बुदा रहे थे कॉन्फरेंस और पैक्ट ब्रिटिश गवर्णमेंट ने लंडन में राउंड टेबल कॉन्फरेंस करने का फैसला लिया जिसमें भारत के अलग-अलग राजनेतिक पार्टी के प्रतिनिधी हिस्सा ले रहे थे तेरपन भारतियों को नियोता दिया गया था जो की अलग-अलग तबगे के लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे सितंबर 6 1930 को अंबेटकर जी को भी नियोता गया नवंबर 12 1930 को अंबेटकर जी ने लंडन पहुँचकर इस कॉन्फरेंस में भाग लिया राम से मिकडॉनल्ड को इस कॉन्फरेंस का चेर्में चुना गया वहाँ पर भी अंबेटकर जी ने बहुत ही यादगार स्पीच दी स्पीच में भीमराव जी ने बताया कि दलितों को भी अपनी सरकार चुनने का अधिकार है उन्होंने ब्रिटिश गवरंडमेंट से भी अपनी स्पीच में कुछ प्रश्न किये जिससे ब्रिटिश और भारतिय सरकार में व्याकुलता बढ़ा दी उन्होंने ये भी कहा कि देश में अभी भी ऐसी सरकार है जो आधे से ज़ादा लोगों की परिशानियों से अंजान है ब्रिटिश सरकार भी उनकी सपश्ट बातों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाई बढ़ोदा के महराज भी उस कॉन्फरेंस का हिस्सा थे जिसमें ये पता लगाया जाना था के अंबेडकर जी वीर सावरकर और दूसरों की तरह क्रांतिकारी हैं या फिर उग्रवादी हैं कॉन्फरेंस के शुरुआती दिनों के बाद अंबेडकर जी ने कमेटी में बहुत महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लिया था अंबेडकर और डॉक्टर मुंजे की गेहन बहस के बाद दूनों इस नतीजे पर आए कि दलितों को कोई जरूरत नहीं है कि वो अपने साथी धर्म वालों से असहमत या अलग हो जाएं अंबेडकर जी द्वारा बनाए गए फंडमेंटल राइट्स में दलितों के कल्चर उनके धर्म और आर्थिक अधिकार हिंदू समाज को माने रहेंगे राउंड टेबल कॉन्फरेंस में ये अच्छी बात हुई कि कॉन्फरेंस में मुसलिम मेंबर के बार बार आगरह करके भारतिय दीदू समाज का अलग स्थान दिलवाने के बजाए कॉन्फरेंस में एकता, अखंडता, आजादी पर जादा ध्यान दिया गया पर round table conference जादा कमाल नहीं दिखा सकी जितना सबने सोचा था Ambedkar जी एक अथक प्रयास के कारण ही Bombay सरकार ने ये घोशना की कि वो अब दलितों को भी आर्मी और पुलिस में भरती करेगी उसी के साथ ही British Prime Minister ने Congress Leader को छोड़ने का आदेश भी दिया महत्मा गांधी ने Lord Irwin से गहन विवेचन के बाद ये पैक्ट किया कि Indian National Congress अपने Civil Disobedience Movement को समाप्त कर दिया Round Table Conference की दूसरी मीटिंग में Ambedkar जी को भारत का Constitution बनाने को बोला Newspaper वाले जो पहले भीम को कुछ नहीं समझते थे वो भी उनके नाम का लोहा मानने लगे थे सबकी निगाहें उस वक्त Round Table की Second Opening पर थी जब महत्मा गांधी वहाँ पर स्पीच दे रहे थे 15 सितंबर 1931 में गांधी जी ने Federal Structure Committee जिसके Ambedkar जी हिस्सा नहीं थे में ये स्पीच दी कि Indian Congress हर तबके के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है फिर वो चाहे मुस्लिम, हिंदू, सीख, इसाई या दलित हो उसी दिन Ambedkar जी ने गांधी जी की स्पीच का उत्तर देते हुए कहा कि Federal Structure Committee कभी भी उन्हें उनके सारे अधिकार नहीं दे पाए और उनके आंत्रिक मामलों पर भी हस्तक शेप करती रहेगी इंडियन प्रिंसली स्टेट को Federation जॉइन करने से पहले Federal Committee को ये साबित करना पड़ेगा कि उसके पास परयाप्त मात्रा में स्रोत है की नहीं RTC में Ambedkar द्वारा दी गई स्पीच ने उनको रातों रात प्रसिध कर दिया था यहां तक कि जो कटर हिंदू थे वो भी विस्मई होकर उनकी स्पीच से नोट लिखा करते थे ब्रिटिश प्रिमियर ने उनका पुरसकार भारत में फैली किसी साम्प्रदाइक समस्या को देना चाहा इसमें ये था कि प्रोविंशल असेंबली में वो दलितों को अलग से सीट देंगे और उन्हें डबल वोट का भी अधिकार होगा जिससे वो अपना प्रतिनिधी चुन सकेंगे इस से साम्प्रदाइक मतभेद पैदा हो गया और इस तरह इस अवार्ड की सबने निंदा की गांधी जी नहीं चाहते थे कि दलित समाज को अलग निर्वाचक मंडल मिले अम्बेडकर और गांधी जी को फिर से ब्रिटिश सरकार ने यरवदा जेल में डाल दिया था की दोनों ने अपने अपने स्थानों पर महारत हासिल कर रखी थी और कोई भी जुकने के लिए तयार नहीं था दोनों अपने तबके के अधिकारों को बचा कर रखना चाहते थे घंटों चली वारता के बाद ये निशकर्ष निकला कि प्रोविंशल असेंबली में दलितों को 148 सीट दी जाएगी और ये ही नहीं सेंट्रल असेंबली में ब्रिटिश इंडिया की हिंदू सीटों का 10 प्रतिशत भी दलितों के नाम कर दिया जाएगा यहाँ पर पूना पैक्ट का जिक्र जरूरी है अमबेडकर और गांधी जी में अकसर लंबी बात चीच चलती थी दोनों अपने पक्ष को रखते थे और दोनों ही अपने पीछे नहीं हटते थे ऐसा फिर से हुआ जब मंदिर में एंट्री का बिलपास कराना था अमबेडकर के बॉंबे आने के बाद उन्हें एक टेलिग्राम आया जिसमें गांधी जी ने उनसे मिलने की इच्छा जताई थी उन्होंने ये टेलिग्राम यरवदा जेल से ही भेजा था उसी बीच राउंड टेबल की मीटिंग भी दिल्ली में रख दी गई उन्होंने गांधी जी को टेलिग्राम भेजा और दिल्ली से वापस आकर उनसे मिलने के लिए बोला मीटिंग से लौट कर बॉंबे आने के बाद उन्होंने फिर से गांधी जी को टेलिग्राम भेजा जिसमें 4 फरवरी 1933 को उनसे मिलने के लिए बोला गांधी जी अपने कुछ मित्रों के साथ ठीक दोपहर के साड़े बारा बजे मिलने पहुंचे गांधी जी ने उनका गर्म जोशी से स्वागत किया उन्होंने अमबेडकर जी से आगरह किया कि वो टेंपल एंट्री बिल को अपनी सहमती दे दे पर अमबेडकर जी ने उसे इस आधार पर नकार दिया कि बिल सिर्फ दलितों को मंदिर जाने की अनुमती देगा पर असपरशिता को जड़ से नहीं मिटाएगा और लोग ये नहीं समझ पाएंगे कि असपरशिता एक अभिशाप है उन्होंने गांधी जी से बहुत ही साफ और विनम्र शब्दों में बोला कि ये असपरशिता तब तक नहीं जाएगी जब तक जाती विवस्था नहीं जाएगी पर गांधी जी का आटूट विश्वास जाती विवस्था में था वो इससे नहीं अलग होना चाहते थे नहीं अलग हो सकते थे हाला कि वो दलितों और असपरशि लोगों के विकास और उन्नती का कारे करते पर वो खुद को उससे अलग नहीं करना चाहते थे और यही कारण था गांधी जी और अमबेडकर जी के मत भेद का आने वाला तूफान तीसरी राउंड टेबल कॉन्फरेंस के अनुसार मार्च 1933 में ब्रिटिश सरकार द्वारा वाइट पेपर इशू किया गया जिसमें भारत के सम्विधान में कुछ सुधार के लिए कुछ प्रपूजल थे ये वाइट पेपर ब्रिटिश सुविवेचित किया जाना था ब्रिटिश पार्लेमेंट के दोनों सदनों के साथ ये घोशना बहुत सारे भारतिये लीडर्स के लिए निंदा का कारण बनी वाइट पेपर की घोशना के बाद उन नामों की घोशना हुई जिनको कमिटी जॉइन करनी थी सत्रह लोग ब्रिटिश इंडिया का प्रतिनिधित्व कर रहे थे और 32 ब्रिटिश पार्लेमेंट के दोनों सदनों में चुने गए थे अंबेडकर जी भी उन्हीं डेलिगेट्स में से एक थे इसके लिए अंबेडकर ने बाकी डेलिगेट्स और उनके अनुयाईयों से जबरदस्त परामर्श किये यहां तक कि वो परामर्श करने गांधी जी के पास यर्वदा जेल भी पहुँच गए चे मई 1933 में वो लंडन पहुँचे काफी व्यस्त समय होने के बावजूद भी वो गांधी जी की हालत पर जायजा लेते रहे यहां तक कि वो अपने मित्र किलोसकर की हालत भी पूचते रहे किलोसकर अब अपनी आखरी सांसें गिन रहे थे उनकी स्थिती देखकर अमबेटकर ने बड़ोदा के महराद से उनकी आर्थिक स्थिती के लिए पैसे प्रदान करने के लिए प्रिटिशन भी दायर की ताकि किलोसकर का आखरी जीवन सही से बीते लंडन पहुचने के बाद जॉइंट कमीटी के भारतिय डेलेगेट की कॉनफरेंस हुई जिससे ये निश्चित हुआ कि वाइट पेपर की खामियां ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी जाएं इस मीटिंग में अमबेडकर जी ने अपने साथियों से बताया कि दलितों के लिए निरवाचन मंडल की मांग करेंगे क्योंकि उनके लोगों पर उच्च जाती के हिंदू ने बहुत अत्याचार किया है जॉइंट पार्लिमेंटरी कमेटी में अमबेडकर जी ने सर विंस्टन चर्चिल के समक्ष ऐसे आंतरिक और चुपने वाले सवाल किये जिससे वो एकदम चुप हो गए चर्चिल जिनको इतना घ्यान था इतनी अच्छी इंग्लिश थी वो भी अमबेडकर जी के आगे कुछ नहीं बोल पाए जॉइंट कमेटी ने अपनी वारता नवंबर 1933 में खत्म की उनके वापस बॉंबे लोटने के बाद उन्होंने कुछ हखबारों को इंटर्वियू दिये जिनमें उन्होंने बताया कि वाइट पेपर में जो भी है वो असपर्श लोगों की भलाई में ही है बीते चार-पात सालों ने अम्बेडकर जी की मानसिक और शारिरिक अवस्था पर बहुत चोट की किसी करीबी की सलाह पर वो अपना इलाज कराने महाबलेश्वर के आयरवेद आचारे के यहां गए वहाँ पर इन्होंने अपना सर मुंडवा कर और सन्यासी का चोला धारण किया तब जाकर उनकी तबियत पहले जैसी हुई वो बहुत खुश थे कि जो बिल ड्राफ्ट कॉंस्टिटूशन का था वो बिटिश सरकार द्वारा जल्द ही पारित कर दिया जाएगा इसी बात की उन्हें उच्सुकता थी उन्होंने वखील और गवर्णमेंट लॉग कॉलेज में प्रोफेसर का पद भार भी संभाल लिया धीरे धीरे करके इन्होंने पैसे बचाए और उन पैसों से अपना घर बनाने की सोची दादर के हिंदू कॉलनी में वो अपना घर बनाने में लग गए उन्होंने किसी भी आर्केटेक्ट की सहायता नहीं ली बल्कि खुद ही किताबें पढ़कर अपना घर कुछ ऐसे डिजाइन किया कि जिससे उनकी सारी किताबें एक यथा स्थित स्थान पर आ जाएं ये घर 1937 में बन कर तयार हुआ जिसका नाम राजग्रह था घर का निचली माला रहने के लिए था और उपरी माला उनकी किताबों के लिए जो इन्होंने देश-विदेश जाकर इकटा की थी उस समय तक अंबेटकर जी की पत्नी की तबियत बहुत खराब हो चुकी थी अंबेटकर जी इतने व्यस्त रहते थे कि उनके पास अपनी पत्नी को देखने का भी समय नहीं था जिससे वो मृत्यू शय्या पर पहुँच गई थी और अंत में दुरभाग्यवश 27 मई 1935 में उनकी मृत्यू हो गई इस पवित्र औरत ने कभी भी अंबेटकर जी से शिकायत नहीं की बस चुप-चाप सब कुछ सहती रही और उनको प्रोत्साहित करती रही धार्मिक व्यक्ति होने के कारण उनकी आखरी इच्छा थी कि वो पंधर पुर जाएं जो की महराश्ट्र का धार्मिक स्थान है हाला कि उनके दलित होने के कारण वहां के पंधित उनसे हमेशा दूर रहने के लिए कहते थे और दूर से ही पूजा अर्चना करने के लिए कहते थे पर अमबेडकर जी को ये बिलकुल भी पसंद नहीं आता था वो अपनी पत्नी को सांत्वना देते हुए कहते थे कि उस पंधरपुर को भूल जाओ जो तुम्हें पूजा अर्चना करने से रोकता है बलकि हम खुद ऐसा पंधरपुर बनाएंगे जिसमें हर तबके का व्यक्ती पूजा अर्चना कर सकता हो अंबेटकर जी के धार्मिक ना होते हुए भगवान और हिंदू रिवाज को ना मानते हुए भी उन्होंने अपनी पत्नी का क्रिया कर्म हिंदू रीतियों से ही किया उन्होंने अपना सर भी मुडवाया और शोक के दौरान भगवा कपड़े भी पहने उनकी पतनी के जाते ही उन्हें Government Law College Bombay में प्रिंसिपल की नौकरी प्राप्त हुई जिसको उन्होंने 1 जून 1935 को जोईन किया फिर ऐसा समय आया कि उन्होंने हिंदू धर्म छोड़ने का निर्णे लिया जब कॉंग्रिस लीडरों ने पूना पैक्ट से अपने हाथ खीच लिये उस वक्त अंबेडकरजी उनकी इस हरकत से बहुत निराश और हताश हुए उनके मन में निरंतर ये खयाल चलने लगा कि कैसे वो अपने अनुयाई और अपने तबके के जीवन के स्तर को बढ़ाएं कैसे वो असपरशता जैसे अभिशाप से अपने लोगों को मुक्त कराएं अखबारों में ये खबर आने लगी कि दलित कॉन्फरेंस में अमबेडकरजी अपना धर्म बदलने की घोशना करेंगे जो कि 1935 में योला में होनी थी ये खबर उच जाती के हिंदूों के लिए बिजली की तरह गिरी उन्होंने अमबेडकर को पत्र लिख कर ऐसा ना करने के लिए कहा एक सभा में उन्होंने यहां तक कह दिया था कि उनका और उनके पूरवजों का हिंदू धर्म से कोई वास्ता नहीं और वो अपने पूरवजों को हिंदू नहीं मानेंगे उन्होंने पूना पैक्ट बस इसलिए साइन किया था क्यूंकि गांधी जी ने उनसे ये करने का आगरह किया था बाद में जब उन्होंने इस पर विचार किया तो उन्हें समझ में आया कि उची जाती के हिंदूों ने उनसे सिर्फ जूठे वादे किये थे उनका दलितों और असपर्ष समाज को लेकर कोई विचार नहीं है हिंदूओं ने उनकी उन्नती के लिए कुछ भी नहीं किया 1930 में जब दलित समाज के समूह ने धर्म परिवर्तन कर इसलाम धर्म अपनाने का निर्ने लिया तो अमबेडकर जी ने उनसे थोड़ा और समय ठहरने को बोला वो देखना चाहते थे कि हिंदू अपने वादे के मुताबिक असपर्षता हटाने के लिए कुछ करते भी है की नहीं येवला की सभा में करीब 10,000 दलित और असपर्ष तबके के लोगों ने हिस्सा लिया जो की बहुत दूर से आये थे उन्होंने फिर से सभा में असपर्ष लोगों पर हुए अत्याचार उनका आर्थिक शारीरिक और मानसिक शोशन सब के सामने रखा उन्होंने बताया कि कैसे उन्हीं के धर्म के लोगों ने उन्हें साधारन से मानव अधिकार से भी वंचित कर रखा है क्योंकि असपर्ष ता उन्हें इसलिए मिली है क्योंकि वो जन्म से शूद्र पैदा हुए थे तो उन्होंने सबके समक्ष ये प्रश्न रखा कि क्या वो सब हिंदू धर्म को छोड़ना चाहेंगे अत्वा कोई ऐसा धर्म अपनाएंगे जिनमें उन्हें वो ही अधिकार मिले जो सबको मिलते हैं सबहा में उन्होंने एक वाक्य ऐसा बोला कि जिसको सुनकर सबके कान खड़े हो गए और वो ये था कि मैं आपको ये सांत्वना देता हूँ कि मैं हिंदू होते हुए नहीं मरूंगा जिसका मतलब था कि वो जरूर ही किसी दूसरे धर्म को अपनाना चाहेंगे अमेटकर जी की इस बात ने मानो भूचाल ला दिया हो सिर्फ राजनैतिक पार्टी ही नहीं बलकि धार्मिक पार्टी भी इस वाके से बहुत धक्के में आ गई उनके पास सभी धर्मों से निमंतरन आने लगे चाहे वो सीख हो, इसलाम हो या इसाई ही क्यों ना हो हर धर्म के लोग इन्हें अपनी तरफ खीच लेना चाहते थे यहां तक कि इनके पास बनारस के महाबोधी समाज के सेकरेटरी का भी टेलिग्राम आया उन्होंने भीमराव से बुद्ध धर्म अपनाने का आगरह किया पर इनका ये निर्ने गांधी जी को पसंद नहीं आया था उन्होंने इस घटना को बहुत ही दुरभाग्यपूर्ण कहा उनका मानना था कि असपरशता खत्म होने वाली थी ऐसे में धर्म परिवर्तन करना गलत है वो कहते थे कि धर्म कोई चोला नहीं है जो उतार के फेंक दिया जाए या उसे रोज बदल लिया जाए बल्कि धर्म तो आपके अंदर बसा हुआ है ऑक्टुबर 30, 1935 में अमबेडकर द्वारा धर्म परिवर्तन की घोशना ने पूरे देश को हिला कर रख दिया था मसूरकर महराज असपरशिता की अभिशाप को समझते थे और उन्होंने अमबेडकर जी से थोड़ा और धैरी रखने के लिए कहा श्री आर जी प्रधान और अमबेडकर जी की पत्रों के द्वारा वारता हुई जिसमें प्रधान जी उनको धर्म परिवर्तन से रोक रहे थे पर अमबेडकर जी उन्हें समाज में फैली इस कुरीती का आइना दिखा रहे थे अंत में अंबेडकर जी ने ये कहा कि अगर हिंदू समाज अपने वादे पर टिका रहा और उसने अस परशिता को जड़ से उखाडने में उनका साथ दिया अथवा उनकी उन्नती और विकास के लिए कार्य किये तो वो अपने धर्म परिवर्तन के इस फैसले को पांच सालों तक त्याग देंगे शोशितों के लीडर गवर्नमेंट ओफ इंडिया एक्ट 1935 ने ये घोशित किया कि वो ब्रिटिश इंडिया के प्रोविंशल असेंबली के इलेक्शन 1937 में कराएंगे ये घटना सिर्फ राजनैतिक पार्टी के लिए ही मुख्य नहीं थी बल्कि ब्र लीडर चुनने का अधिकार मिलने जा रहा था अंबेटकर जी ने उंची जाती के हिंदूओं का अपने लोगों की तरफ वेवहार देखकर और पूना पैक्ट का हाल देखकर खुद की एक पार्टी बनाकर चुनाव लड़ने का आइडिया आया जिसके लिए इन्होंने इं आज के सुधार का भी कारे उनके जिमेदारी होगी नवंबर 1936 को भीम राव जी जिनेवा को रवाना हो गए क्योंकि उन्हें लगता था कि काम के बोज में वो बहुत ठक चुके हैं थोड़ा हवा पानी का बदलाव होगा तो उनमें फिर से उतना ही जोश भर जाएगा वो बॉमबे जनवरी 1937 में लोट गए वहां से लोटते ही वो अपनी पार्टी का प्रचार करने लगे उन्होंने अपना हाथ दूसरे राजनेतिक पार्टी को भी बढ़ाया जैसे L.B. भोपतकर जो डिमोक्राटिक स्वराज पार्टी के लीडर थे और N.C. केलकर केलकर लोगों का ध्यान नहीं रख रही थी और उनका विकास नहीं हो पा रहा था। केलकर ने लोगों से मुख्य गुजारिश की वो अंबेडकर जी को वोट ने क्योंकि उन्हें लगता था कि अंबेडकर जी दलितों के बेताज बादशा हैं। कॉंग्रस पार्टी ने भी अप का परिणाम घोशित हुआ। जिसमें ये निकल कर आया कि अंबेडकर जी ने भारी मतों से अपने विरोधियों को हराया। 17 में से 15 कैंडिडेट जो अंबेडकर जी ने खड़े किये थे उनको निर्वाचित किया गया था। मार्च 1937 में एक और घटना घटी जिसने अंबे कॉंग्रेस पार्टी ने जादतर हिंदूों के वोट पाये थे पर फिर भी वो गवर्ण्मेंट को जॉइन करने में असमर्थ थी। तब तक के लिए अंतरिम मिनिस्ट्री का गठन हुआ। और ये माना गया कि ये बस केरटेकर मिनिस्ट्री होगी और छे महीनों में फिर से मिनिस्ट्री बुलाई जाएगी। आखिर बॉंबे प्रेजिडेंसी में अंतरिम मिनिस्ट्री ने सम्मिलित किया। और कॉंग्रेस पार्टी ने फिर से मिजॉरिटी में मिनिस्ट्री बनाई जिसके प्रधान बी जी खेर हुए। आई अब बात करते हैं अंबेटकर जी की देश की तरक्की में विभिन योगदान की सबसे पहले जानते हैं उनकी लेजिसलेटर की भूमिका में किये गए कार्य अम्बेडकर की खेर से पहली भिडंत तब हुई जब मिनिस्टर की 500 रुपे तंखा रहने के लिए घर और आने जाने का किराये का बिल पास कराना था अम्बेडकर जी इनके बिलकुल खिलाफ थे उनका कहना था कि मिनिस्टर की तंखा मार्किट में चल रहे रेट के अनुसार 75 रुपे ही सही है बिल को पास कराने के लिए चार बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है पहला योग्यता, दूसरा लोक तंत्र, तीसरा अखंडता और चौथा और आखरी है प्रशासन की शुद्धता मंत्रियों को 75 रुपे से जादा सैलरी देना गलत है उस पर खेर ने ये तरक देते हुए कहा कि ये सब मात्रिभूमी को सेवा के लिए उन्हें दिये जा रहा है जब प्रोविंशल असेंबली सेशन में नहीं थी अब भी अम्बेडकर जी ना सिर्फ शोशित तब के बलकि किसानों और खेती कर रहे मजदूरों के लिए कैमपेइन चलाते रहे इन्ही कैमपेइन में 17 सितंबर 1937 को अम्बेडकर जी ने एक सभा रखी और उसमें उन्होंने जमीनों के खोटी विवस्था को खत्म किया अम्बेडकर जी पहले ऐसे विक्ती थे जिन्होंने खेती में दास व्रती की प्रधा को खत्म किया था जो की सदियों से चली आ रही थी कॉंग्रिस लीडर और अमबेडकर जी की एक और ऐसा हमती हुई जिसमें शिड्यूल कास्ट का नाम हरिजन रख कर बिल पारिथ कराया जाना था अमबेडकर के एक अनुयाई B.K. गाइकवार्ड ने एक अमेंडमेंट प्रपोस किया जिसमें हरिजन के नाम को हटाया जाना था। उन्होंने अम्बेटकर की सराह लेकर एक स्पीच तयार की जिसमें उन्होंने बोला कि अगर असपर्श लोगों को हरिजन मतलब भगवान के बंदे बोला जाएगा तो उची जाती के हिंदूओं को क्या शैतान बोला जाएगा। अगर सारे लोगों को हरिजन बोला जाएगा तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। असपर्श लोगों को एक प्यारा सा नाम दे देना उनकी समस्याओं को हल नहीं करेगा। बलकि उसकी जगह अगर कोई ठोस कदम उठाए जाएगे तब दलितों का विकास होगा। असेंबली में कॉंग्रेस के लीडर जादा होने के कारण उनके इस अमेंडमेंट को सुविकारा नहीं जा सका और उठा के फेंक दिया गया। इसको देखकर अमबेटकर जी अपनी सीट से उठकर बोलने लगे कि अगर इस अमेंडमेंट को पारित कर लिया जाता है तो किसी का इसमें नुकसान नहीं होता। क्योंकि असेंबली में कॉंग्रेस की लीडरों की मात्रा जादा है तो मुझे डर है कि आगे के कोई भी बिल पास नहीं हो पाएंगे इसलिए हम असेंबली की आगे की कारवाही छोड़ कर जा रहे हैं। उन्हें वर्किंग क्लास का चैंपियन भी कहा जा सकता है। सिर्फ दलितों और असपर्शी लोगों के लिए ही नहीं अमबेटकर जी ने मजदूरों के लिए भी लड़ाईयां लड़ी। इसके लिए इन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का भी गठन किया। सितंबर 1938 में बॉंबे लेजिसलेटिव असेंबली ने इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट बिल पास करना चाहा। अमबेटकर जी ने ये कहकर इस बिल की आलोचना की कि ये सिर्फ व्यापारियों को ही फायदा पहुचाएगा, मजदूरों को नहीं। इस वज़ह से अमबेट 1938 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी और बॉंबे प्रेजिदेंसी ट्रेड यूनियन कॉंगरस ने एक दिन की स्ट्राइक रखी। बॉंबे के सारे मजदूरों को इसमें हिस्सा लेने के लिए बोला। इसमें 80,000 मजदूरों ने हिस्सा लिया जिसका आयोजन जमनाद महता कर रहे थे। बहुत ही शांती पूर्ण तरीके से ये स्ट्राइक रखी गई जिसमें अंबेडकर और जमनादास महता ने मिल के स्थानों का जायजा लिया जहां पर ये मजदूर काम करते थे। पर कुछ शरारती तत्वों ने पत्थर फेकने शुरू कर दिये जिसके वजह से कुछ लोग घायल भी हुए उनमें से एक पुलिस वाला भी था और कुछ दारोगा भी थे। इसको देखते हुए पुलिस ने हवाई फाइरिंग भी की जिसमें दो लोग जखमी हुए। उसी शाम को जमनादास महता ने फिर से एक मीटिंग रखी जिसमें सारे मज मजदूरों को धन्यवाद और शुब कामनाएं दी कि उन्होंने बहुत शान्ती से इस स्ट्राइक को समाप्त किया। इस सभा में अंबेडकर जी ने मजदूरों को संबोधित करते हुए कहा कि अगर कॉंग्रेस पार्टी पक्का वादा करे कि वो दलितों और मजदूरों क साथ देंगे तो वो कॉंग्रेस पार्टी से जुड़ने के लिए तयार हैं। उनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा शिक्षा किक्षेतर में। इसके साथ ही कई आयोजन और आंदोलन के जरिये उन्होंने दलितों के लिए प्रकर आवाज उठाई। अब तक अंबे प्रही के लिए लड़ने के लिए आपको मेरी सहमती की जरूरत नहीं है, बलकि हमें इस सहमती के लिए आपकी जादा जरूरत है। आपने अपना प्यार और आशिरवाद हमें दिया है, हमें आपसे किसी और तरह की सहमती चाहिए और वो है साहस एकता और डृता की। हम अपने अधिकारों के लिए हमेशा खड़े रहेंगे अपने अधिकारों के लिए हमेशा लड़ते रहेंगे जब तक हम अपने अधिकारों की लड़ाई जीत नहीं जाते आप अपनी तरफ से कोशिश करने का वादा करिए और हम अपनी तरफ से लड़ने का वादा करते हैं नियाय हमारे साथ होते हुए हमें नहीं लगता कि हम अपनी लड़ाई हार सकते हैं ये बहुत खुशी की बात है कि हम ये लड़ाई लड़ रहे हैं ये लड़ाई पूरी तरह से आध्यात्मिक है इसमें कुछ भी भौतिक या अनैतिक नहीं है। हमारा संगर्ष हमारी आजादी के लिए है। ये लड़ाई मानव अधिकारों को पुनह प्राप्त करने के लिए है जिसको हिंदू समाज के द्वारा दबाया और विकृत किया गया है। और हमेशा दबाया और विकृत किया जाएगा अगर राजनैतिक संगर्षों में हिंदू समाज जीत गया तो। मैं आपसे बस इतना कहना चाहूँगा और सलाह भी दूँगा कि शिक्षित होईए। आयोजित होईए और अगर वक्त पड़े तो आंदूलन भी कीजिये। खुद पर यकीन रखिये और आशा का साथ कभी मत छोड़िये। मैं सदैव ही आपके साथ हूँ क्यूंकि मुझे पता है कि आप हमारे साथ हैं। इस तरह अम्बेटकर जी ने एक सचे लीडर और लेजिसलेटर की भूमिका बड़े ही साधारन पर द्रड़ तरीके से निभाई। ये सब जितना आसान दिखाई दे रहा है उतना आसान था नहीं। पर संगरशों की आँच पर जलते हुए अम्बेटकर जी ने अपना जीवन नियाय की भेंट चड़ा दिया जिसका फाइदा अब हम लोग उठा रहे हैं। ये सब बस उनका और उनके अनुयाईयों का ही किया गया प्रयास है जो अब हम सीच रहे हैं। दूसरे विश्वयुद के प्रकोप से कॉंग्रेस पार्टी असमंजस में आ गई। अमबेटकर जी ने भी क्रिप्स के मिशन को अस्विकार किया, हाला कि सब के अलग अलग कारण थे इसमिशन को ठुकराने के। अम्बेटकर जी ने इसलिए इस मिशन को नहीं स्विकारा क्योंकि ब्रिटिश इंडिया ने भारतिय मुस्लिम को अलग स्टेटस दे दिया था पर दलित और शोषत समाज के हित के लिए कोई भी कदम नहीं उठाये थे। अम्बेटकर जी का पचासमा जन्म दिन 14 अप्रेल 1942 को बहुत धूमधाम से मनाया गया। शोषत और दलित समाज के लोगों नहीं नहीं बलकि उची जाती के हिंदू लीडरों ने भी बढ़ चड़ कर इसमें हिस्सा लिया। 19 अप्रेल को इनके जन्म दिन का जश्न चौपाटी में भी मनाया गया जिसमें M.R. जैकर अध्यक्ष थे। इसलिए उन्होंने कैमपेन बनाए और उच जाती के हिंदू द्वारा पहलाई गई असपरशता की प्रथा को जड़ से उखार फेंकने की कोशिश की। सिर्फ धार्मिक ही नहीं बलकि आर्थिक और राजनेतिक स्थिती का भी सुधार किया। इस तरह से उन्होंने खुद को सच्चा देश भक्त साबित किया है। जून 1942 के तीसरे हफते में ये अफवाह फैली कि वाइस रॉय और भारत के गवर्नर जनरल अपने एग्जेकिटिव काउंसिल को बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं। उनकी सदस्यों की सूची में अमबेडकर जी का भी नाम था। इस अफवाह को प्रमानिकता तब मिली जब ये ख़बर पक्की हो गई और राम स्वामी अईयर मुहम्मद उस्मान, अमबेडकर, जेपी श्रिवास्तव और जोगिंदर सिंग का नाम सदस्यों के लिए चुना गया था। अमबेडकर का नाम Executive Council में शामिल करना बहुत ही प्रशंसनिय था। यहां तक की Congress ने भी कहा कि इससे मजदूर तबके के लोगों का विकास अच्छे से हो पाएगा। ये पहली बार था जब किसी असपर्श हिंदू का नाम Executive Council में लिया गया था। इसके बाद ही अमबेडकर All India Depressed Classes Conference की सभा को संबोधित करने नाकपूर चले गए थे। वहां जाकर उनके पास वाइसरोई का संदेश आया कि उन्हें Executive Council के लेबर पोर्टफोलियो के लिए चुना गया है। बॉम्बे लोटने के बाद वो दिल्ली जाने के लिए जल्दी करने लगे। वाइसरोई का लेबर पोर्टफोलियो का पद उन्हें दिये जाने का कॉंग्रेस ने कड़ा विरोध किया। Depressed Classes Welfare Association द्वारा आयोजित एक reception party में अंबेटकर जी ने कहा कि उन्हें कभी भी उचाई पर जाने का लोब नहीं है। जब उन्हें लगने लगेगा कि वो मजदूरों का विकास नहीं कर पा रहे हैं तो वो इस पद से इस्तीफा दे देंगे। अगस्त 1942 में जब Quit India आंदोलन की घोशना हुई तो सितंबर 1942 में भारत की राजनेतिक स्थिती को देखते हुए Central Assembly में एक महत्वपूर्ण सभा हुई। इसमें अम्बेटकर जी ने ये कहा कि Quit India मूवमेंट जो की Congress Party और गांधी जी द्वारा संचालित किया जा रहा है वो अहिंसा का मूल तत्व भूलता जा रहा है। इसके बाद ही Quit India मूवमेंट शुरू हुआ और पूरे देश में तहलका मच गया। उधर गांधी जी ने भी आगाखाँ पैलेस में 21 दिन का वरत शुरू कर दिया। पूरा देश सदमे में था। और Executive Council के भारतिय सदस्यों के इस्तीफे की मांग भी उठने लगी। पर अम तीसरी सभा Bombay Government Secretariat में हुई। इस मीटिंग में ये तैह हुआ कि फैक्टरियों और Industrial Unit के Joint Labor Committee का गठन हो ताकि दूसरी विश्वयुद्ध का प्रकूप इस पर ना पड़े। और Employment Exchange का भी गठन हो। वो मजदूरों के लिए च्छत, खाना, पढ़ाई और जरूरत की सारी सा इतन दिये जाने की बात कही गई थी। उसके बाद ही गांधी जी को उनके स्वास्तिके चलते आगाखां पहले से रिहा कर दिया गया था। वो वहां से अपना उपचार कराने पंचगनी चले गए। राजगोपालचारी द्वारा एक घोशना कराई गई कि जिन्ना के कि इस संदेश में क्या है। अंबेडकर जी ने इस घटना को बहुत ही शांत तरीके से लिया। और गांधी जी से पत्र के जरीए कहा कि हिंदू मुसलिम के साथ साथ हिंदू और असपरशिता के मसले को सुलजाना भी उतना ही जरूरी है। जिस पर गांधी जी ने उत्तर देते हुए कहा कि वो अंबेडकर जी की योगिता से पूरी तरीके से वाकिफ हैं वो उनके साथ काम करने के लिए बहुत इच्छुक हैं। पर उनके लिए ये मामला आस्था और धर्म का है। और इसमें जो भी सुधार होगा वो हिंदू समाज के अंदर ही होगा। उन्हो के लिए भूला भाई दिसाई और लियाकत अलीखां में एक पैक्ट भी हुआ जिससे दोनों पार्टी एक साथ आ जाएं। लॉर्ड वेविल जो उस समय भारत के वाइसरोई थे लंडन के लिए रवाना हो गए ताकि वो वहां इस पैक्ट के बारे में चर्चा कर सकें। इ दी जाए और दूसरे हिंदूओं को थोड़े में ही काम चलाना पड़ेगा। क्योंकि वो एक अखंड भारत चाहते थे। इसलिए उन्होंने मुस्लिम लीग से ये अपील की कि वो उनके प्लान को स्विकार कर लें क्योंकि ये उन्हें जादा सुरक्षा देगा। और उनक कॉंग्रेस लीडर को जेल से छोड़ दिया और उनके शिमला में एक मीटिंग रखी। अंबेटकर जी ने इसमें भाग नहीं लिया तो वो सभा अंतरिम मिनिस्ट्री के गठन के प्रशने पर ही रुक गई। कॉंग्रेस ने अपने मुस्लिम लीडर रखने की बाद कही तो वहीं पर जिनना चाहते थे कि अंतरिम मिनिस्ट्री में मुस्लिम लीग से ही किसी को सदस्य बनाया जाए। विश्व की राजनीती में भी उठा पटक चल रही थी। उधर जापान में हिरोशिमा और नागा साकी पर बम गिराये जाने के बाद सरेंडर कर दिया था तो दू पाकिस्तान या नहीं स्लोगन से किया तो हिंदू महासभा ने आजादी और अखंडता से किया। अंबेडकर की शिडियूल कास्ट फेडरेशन तो मानों गहरे संकट में थी क्यूंकि ना ही उनके पास पैसे थे और ना ही मशीनरी। उन्होंने पूना में एक मीटिंग रख की अंदेखा नहीं किया। इन्होंने सात्वें इंडियन नाशनल लेबर कॉन्फरेंस का भी उद्घाटन किया। मार्च 15 को ब्रिटिश लेबर गवर्न्मेंट ने ये फैसला किया कि ये भारत का अधिकार है कि वो ब्रिटिश कॉमन वेल्ट से आजाद हो सके। क्रिप्स मार्च 24, 1946 को भारत पहुँचे और गांधी जी, पंदित नहरू, सरदार पटेल, जिन्ना, एसपी मुखर जी, मौलाना अबुलकलाम आजाद और साथ ही भोपाल के नवाब के साथ वारता की। रखा जाए। उन्होंने अपना फैसला स्टेट पेपर के साथ सुनाया, जिसमें सेंटर में अंतरिम गवर्नमेंट के बनाये जाने, फेडरेशन और इंडिया और साथ ही साथ कॉंस्टिट्यून्ट असेंबली का गठन करने की बात कही। उस पर पेपर में शिडूल साथ के लिए कुछ भी नहीं था। स्टेट पेपर के रिलीज होते ही एक्जेक्टिव काउंसिल का विगटन हो गया और अमबेडकर जी मई 1946 को बॉम्बे आ गए। एक प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री। बॉम्बे आने के बाद भीम राव जी शिक्षा के क्षेत्र में बिजी हो गए। पीपल एडुकेशन सोसाइटी जिसका निर्मान भीम ने 8 जुलाई 1945 को किया था। उसी के अंतरगत उन्होंने 20 जून 1946 में सिधार्थ कॉलेज की स् इस नवीन स्थापित कॉलेज में अध्यापन करमचारियों की भरती के लिए अंबेडकर जी ने उनकी शिक्षा और योगिता को वरियता दी थी और ना ही उनकी जाती को। और इसी लिए उनके कॉलेज में उची जाती के लोग जादा थे। अंबेडकर जी चाहते थे कि उ उन्हों ही बुद्ध के द्वारा बताई गई बातों से प्रभावित हों, इसी लिए उन्होंने अपने कॉलेज का नाम सिधार्थ रखा, जो बुद्ध के बहुत सारे नामों में से एक है। उन्होंने हमें समानता दिखाई और ये समानता सिर्फ पुरुषों के बीच ही नहीं बलकि पुरुष और स्त्री के बीच की भी थी। पीपल एडुकेशन सोसाइटी द्वारा दूसरा शिक्षन संस्थान खोला गया, जो की औरंगाबाद में मिलिंद कॉलेज के नाम से जाना गया। इसकी आधारशिला डॉक्टर राजेंदर प्रसाद ने सितंबर 1951 में रखी। और राजा ने नगासेन से बुद्ध धर्म के बारे में जाना, राजा और भिक्षू के बीच में जू भी वारता हुई उसको मिलिंद पन्हा के नाम से किताब में स्रजित कर दिया गया। मिलिंद और सिधार्थ दोनों ही कॉलेज अपनी ताकत और महत्ता में आगे बढ़ते गए। People Education Society ने बाद में महराष्ट में ही बहुत सारे कॉलेजों की स्थापना की। भीमराव जी इन सारे संस्थान में जाया करते थे और चात्रों और अध्यापकों को संबोधित किया करते थे। उनकी स्पीच ग्यान और उनके चात्र जीवन के अनुभवों से भरी हुई थी। वो हमेशा कहा करते थे कि मनुश्य उम्र भर चात्र ही रहता है और कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है। उनका कहना था कि हर एक व्यक्ति को पढ़ना चाहिए, अपनी छोटी सी लाइबरिरी बनानी चाहिए और हमेशा जरूरत मंदों की सहायता करनी चाहिए। उन्होंने खुद तपते सूरज में खड़े होकर बिल्डिंग के बनने में निरिक्षन किया और तकनीकी मामलों में निर्देश भी दिये। जब भी वो वहां जाते थे तो कॉलेज में ही किसी छोटे से कमरे में ठहरा करते थे, क्यूंकि उन्हें लगता था कि होटेल में रुक कर वो व्यर्थ में पैसा खर्च करेंगे। एक बहुत ही प्रेणा दायक वाक्या हुआ जब अंबेडकर जी और उनके कुछ मित्र और अंगाबाद गए और वहां पर उन्होंने अक्टर दिलीप कुमार और उनकी बेहन को देखा। वो दोनों अजंता और एलोरा की गुफाएं देखने आये थे। भीमराव जी के मित्र ने कहा कि चलो हम दिलीप जी से मिलते हैं, क्या पता वो हमारे कॉलेज के लिए कुछ डोनेशन ही दे दें। जीवन से कुछ सीख ले पाएं। उसके बाद वो लोग दिलीप कुमार की प्रतिक्रिया को जानने पहुँचे तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर भीमराव अंबेड कर भी बिल्कुल मेरे पिता जैसे हैं। हम उनकी भावना की प्रशंसा करते हैं। और वो रस्ती से बंधे-बंधे ही भगवान को प्यारे हो गए। उसके बाद उनकी जगह कर्मवीर गायकवार ने ली। आर-ार पवार भी उनके लिए बहुत काम के व्यक्ति साबित हुए। प्रोफेसर वीजी राव भी बहुत दयालू विनम्र स्वभाव के व्यक्ति थे और उन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया। दीजी जाधव ने एड्मिनिस्ट्रेटर का पदभार संभाला। आर-ार भोले ने अपने संस्थान का प्रसार करने में बहुत बड़ा योगदान दिया। और भी बहुत सारे व्यक्ति थे जिनकी वज़ह से ये संस्थान इतना आगे बढ़ पाया था। मिलिंद कॉलेज के कस्टोडियन रुजान जी भरसखले भी संस्थान के वफादार कर्मचारी थे। मिलिंद के कारेकाल में कॉलेज ने क्रिकेट, फुटबॉल, हौकी, टेबल, टेनिस जैसे इंटर कॉलेजेट टूर्नमेंट में कई खिताब हासिल किये। उनके द्वारा आयोजित, NCC कैंप ने उनके सुपीरियर से बहुत वहवाही बटोरी। उनकी छातरों के बीच प्रसिद्धी का ये राज था कि वो उनके साथ खेलते थे, उनको शिक्षित करते थे, उनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिती को समझते थे, उनके साथ खाते थे और यहां तक उनके साथ डांस भी किया करते थे। हमें एन आर तावडे को भी याद करना चाहिए, जो उस समय मराठा वाड़ा युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे, जिनकी सला से भीमराव जी अपने संस्थानों को बहतर बनाते रहते थे, उनकी सबसे बड़ी भूमिका दलितों के पहली जनरेशन के चातर के रूप में हम पहली जनरेशन की पढ़ाई की स्थिती पर भी रौश्णी डालते हैं, इन संस्थाओं में पढ़ने वाले चातर जो की पहली जनरेशन के चातर थे, या फिर शेडिूल कास्ट के चातर थे, इस समाज के लोगों की प्रारंभिक शिक्षा की भी कोई प्रता नहीं थी, बहुत से चातरों को जो चातर वृत्ती मिलती भी थी, वो उनके लिए परियाप्त नहीं होती थी, वो लोग अपने रहने ठहरने का भी बहुत मुश्किल से बंदुबस्त करते थे, पूरे दिन में बस एक बार खाना खाते थे, उनके पास लिखने के लिए परियाप्त कॉ अब जानते हैं कि उनके पढ़ाई करने के बाद क्या हाल होता था, उनको उनकी योगिता के अनुसार नौकरी नहीं मिल पाती थी, और इससे वो फिर निराश और हताश हो जाते थे, उन्हें फिर भूखा सोना पड़ता था, अगर उन्हें नौकरी मिलती भी थी, तो दूस उसरी समस्याएं शुरू हो जाती थी, उनका पूरा परिवार आर्थिक रूप से उन पर निर्भर हो जाता था, वो खुद अपनी जरूरतें पूरी नहीं कर पाते थे, और उनके परिवार का भी बोज आ जाता था, पर लोग उनके स्थिती को नहीं समझ पाते थे, सबको सहायता करनी चाहिए थी, और उनके लिए वो करना चाहिए था, जो भी उनके बस में था, इन संस्थानों का योगदान छात्रों के परिणाम पर भी निर्भर करता था, जो छात्र इन संस्थानों में विशम परिस्थितियों में पढ़े थे, वो बहुत हाई पोस्ट पर का वो पूरे देश में कहीं डॉक्टर, कहीं इंजिनियर, कहीं साइन्टिस्ट, कहीं प्रिंसिपल, कहीं शिक्षा शास्त्री के रूप में कारेरत हुए। उनमें से एक छात्र ने बैंगलोर के इंस्टिटूट अफ सोशल एंड एकनॉमिक चेंज में तीन पीछडी डिगरी के साथ बहुत हाई पोस्ट हासिल की। एक छात्र ने बॉमबे हाई कोट में जज की भूमिका निभाई। ऐसे सैकड़ों उदाहरण हैं जनसे हमें पता चलता है कि कैसे इन संस्थानों ने हमें महान व्यक्तियों की भेंट दी है। बाबा भीम राव जी ने शिक्षा के क्ष गाल प्रांत में बहुत लड़ाईयां और दंगे होने लगे थे। इस कारण कॉंग्रेस लीडर को सामप्रदाइकता के आधार पर पार्टिशन के लिए हाँ बोलनी पड़ी। अप्रेल उनिस सो सेंब्ली का तीसरा सेशन और उस मीटिंग में एडवाईजरी कमीटी की रि सेल्यूशन को पास कराने में सरदार पटेल का बहुत बड़ा हाथ था। लॉर्ड वेवल भारत की उथल पुथल वाली स्थिती को संभालने में असमर्थ थे। इसलिए उनको रिप्लेस करके लॉर्ड लुइस माउंट बेटन की न्यूकती कर दी गई। ब्रिटिश गवर पूरी हो गई थी कि गांधी जी को हमेशा से सांप्रदाइक्ता की अनुसार देश के विभाजन के खिलाफ थे। उनको भी इस विभाजन के लिए हाँ बोलनी पड़ी और ये सिर्फ वो ही जानते हैं कि कैसे उन्होंने अपने दिल को मनाया है। इंडिया का इंडिपेंड मुसलिम मसले के कारण अलग हो रहा था। बॉंबे प्रोविंशल लेजिसलेटिव असेम्बली में एम आर जैकर ने इस्तीफा दे दिया और वहां का पद खाली था इसलिए उनको अब वहां से निर्वाचित होना था। जुलाई 1947 के चौथे हफते में आजाद भारत की पह मंतरी का पद संभालने के लिए पूछा। नहरु जी ने फिर गांधी जी से भंगी कॉलनी नई दिल्ली में मिलकर उनकी सहमती मांगी। नहरु शाम प्रसाद मुखर जी को भी कैबिनेट में शामिल कराना चाहते थे। जो कि हिंदु महासभा के सूप्रसिध लीडर थे। आजाद भारत के लिए मुखर जी और अमबेड कर दोनों अपने विवाद भुला के भारत का महान इतिहास लिखने को राजी हो गए। आखरकार भारत 15 अगस्त 1947 को आजाद हो गया। असेंबली ने उन नामों की घोशना की जो भारत का समविधान लिखेंगे। पहला पाकिस्तान को खत लिखकर उनकी निंदा की और कहा कि पाकिस्तान नीचे वर्क के हिंदूों की रक्षा नहीं कर पा रहा है और उन्हें इसलाम में तबदील होने के लिए दबाव डाल रहा है और यही हाल था हाइदराबाद का भी। उन्होंने तब के प्रधान मंतरी तक डुबा लिया था खुद की सेहत खराब होती जा रही थी पर फिर भी उन्होंने अकेले हे इस काम में अपनी जान जोंक दी थी अंबेटकर जी ही भारत के संविधान के आर्किटेक्ट थे इसका वर्णन कृष्णमचारी ने बहुत ही खूबसूर्ती से किया उन्होंने तीसरे अपना ज्यादा ध्यान स्टेट के कामों में लगाते हैं और बाकी ज्यादा तर दिल्ली से बाहर ही रहते हैं आखरकार संविधान के आलेखन का सारा भार अंबेटकर जी पर आ गया और कृष्णमचारी ने आगे कहा कि हमें अंबेटकर जी का रिनी होना चाहिए उ सारे यूनीक फीचर थे पहला के पूरे विष्व में यह पहला लिखित संविधान था दूसरा यह कि व्यापक होने के साथ साथ इसमें शब्दों का चुनाव बहुत ही ध्यान पूरवक किया गया था यह संविधान लचीला पर-द्रड भी था आखरी इसमें समय के साथ ब कबीर से दुबारा शादी की नई दिल्ली में सिविल मैरिज आक्ट के अंतरगत ये विवाह संपन न हुआ ड्राफ्ट कॉंस्टिटूशन की तीसरी रीडिंग पर अंबेडकर जी ने आजाद भारत के लोगों को स्पीच दी उसमें उन्हों कि 26 जन्वरी 1950 में हम लोग विरोधाभास में कदम रखने जा रहे हैं एक तरफ तो राजनीती में तो हम लोग समान हैं पर सामाजिक और आर्थिक जीवन में बहुत आसमानताएं हैं राजनीती में One Man, One Vote या One Man, One Value है पर सामाजिक और आर्थिक जीवन में इस प्रिंसिपल का खंडन होता है। हम कब तक इस विरोधा भास से भरे जीवन को जीते रहेंगे। हम लोगों को इस विरोधा भास को खत्म करना होगा, नहीं तो ये भारत के लोक तंत्र को खत्म कर देगा। एक समाज सुधारक के रूप में उन्होंने ना केवल दलितों के लिए वरन हिंदू महिलाओं के अधिकारों पर भी काम किया। इसके लिए उन्होंने हिंदू कोड बिल भी पेश किया। करने की इच्छा जताई। धर्म के लोग को गोद ले सकते हैं या फिर अपनी पुत्री को उत्राधिकारी भी मान सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस बिल को निर्धारित करने का मुख्य उद्धेश्य, हिंदू लौ को और बेहतर बनाना था। उन्होंने हिंदू शास्त्र और मानव स्मृती की कुछ पंक्ती भी सुनाई उसी शाम उनको एक सुनहरा कासकेट दिया गया जिसमें भारत के सम्विधान की कौपी थी इस अफसर में भी उन्होंने स्पीच दी और कहा कि जब उन्हें कंस्टिटुएंट असेंबली का सदस्य बनाया गया था तब उन्हें इस सोचें उनके साथमें जन्म दिन जो की 14 अप्रेल 1950 को था बहुत ही धूमधाम से पूरे भारत में मनाया गया इस अफसर पर एम सी चागला ने पूरे भारत के निवासियों से कहा कि अमबेडकर जी का नाम सिर्फ गरीबों और दलितों के विकास के लिए ही नहीं अपितू पूरे भारत के सुख और सम्रिधी के लिए जाना जाना चाहिए इसी दौरान अमबेडकर जी ने हिंदू कोर्ड बिल को फिर से ड्राफ्ट किया नवंबर 1950 में उन्होंने पार्लिमेंट के सदस्यों को एक बुकलिट बाटी जिसमें हिंदू कोर्ड बिल को क्यूं बदला गया उसका महत्व उसकी प्रकृती के बारे में बताया था कुछ दिनों तक इस बिल को रोक दिया गया फिर 5 फरवरी 1951 को पार्लिमेंट में प्रस्तुत किया गया इस बिल पर वाद विवाद तीन दिनों तक चला वहाँ पर भी कुछ मंत्रियों ने इसे सहमती दी तो कुछ ने एतरास जताया मई 1951 को फिर से पार्लेमेंट के सामने इस बिल को पेश किया गया और उसके साथ डेड़ घंटे की स्पीच दी जिसमें उन्होंने पार्लेमेंट के सदस्यों के संदेह को बखूबी समझ कर दूर किया उनकी बहुत सारे सदस्यों से बहस भी हुई उनके पास जितना भी खाली समय होता था वो People Education Society के अंतरगत बहुत सारे शेक्षिक संस्थाइं खोला करते थे उनकी इतनी वेस्तता के कारण उनकी सेहत दिन बदिन घटती जा रही थी उन्होंने पंडित जवाहरलाल नहरू को पत्र लिखकर बताया कि उनकी तबीयत खराब है तो हिंदू कोर्ट बिल पर ध्यान दे कर उसको 16 अगस्त 1951 तक पास करा दें क्योंकि उन्होंने इस बिल पर बहुत महनत और खून पसीना बहाया है जिसका उत्तर देते हुए प्रधान मंत्री नहरू ने कहा कि वो इस बिल को इतनी महत्ता ना दें क्योंकि इस बिल पर पार्लिमेंट के अंदर बाहर दूनों इतना बवाल हो रहा है इसलिए वो इसे अभी नहीं पास करा सकते और इसको सितंबर 1951 तक स्थगित करने के लिए कहा नहरू ने अपने वादे पर कायम होते हुए कॉंग्रेस पार्लिमेंटरी पार्टी को इस बिल को पास कराने के लिए कहा पर कॉंग्रेस के बहुत सारे MP ने इस कदम का विरोध किया और इस बिल के एक क्लॉद को बिल में शामिल करने के लिए कहा जो मैर이지 और डाइवास के लिए था इस बिल के जो दूसरे क्लॉदे थे उसको भविशे में पास कराने के लिए छोड़ दिया गया श्यामा प्रसाद मुखर जी का कहना था कि ये बिल हिंदू समाज के मूल तत्व को ही मिटा देगा और अगर ये बिल पास हुआ तो सभी धर्म के सदस्य इसका अनुसरन करेंगे सरदार बी एस मान और हुकम सिंग दोनों इस बिल का विरोध कर रहे थे क्योंकि उनका मानना था कि ये बिल सिख धर्म को भी हिंदू समाज में शामिल कर लेगा जबकि बौध और जैन धर्म इसमें नहीं आते N.V. गडगिल और H. N. कुंजू ने इस बिल का समर्थन किया सारे सदस्यों की बहस इतनी ज्यादा आगे बढ़ गई थी कि पंडित नहरू को सब को शांत कराना पड़ा और उन्होंने ये सुझाव दिया कि इस बिल के मैरिज और डाइवोस क्लॉज को एक अलग से बिल बना कर पास कराया जाए सितंबर 1951 को अमबेड कर ने खुद ये घोशना करी कि मैरिज और डाइवोस बिल को स्वतह पूर्ण माना जाए और बाकी के बिल को बाद में समय दिया जाए क्यूंकि अभी पार्लिमेंट का समय खत्म हो रहा है कॉंग्रिस पार्लिमेंटरी पार्टी ने सदस्यों को इस बिल के पास कराने की सहमती देने के लिए नहीं बोला और इस तरह इस पर विवाद चलता रहा अमबेडकर जी ने कहा कि शामा प्रसाद मुखर जी उस वक्त बिल से असहमत नहीं थे जब वो कैबिनेट में थे पर कैबिनेट छोड़ने के बाद से ही वो इसका विरोध करने लगे अमबेडकर जी ने फिर से ध्यान दिलाते हुए कहा कि जमीनी लौ के अंतरगत सिखों को हिंदू समाज में ही माना गया है उनके तीखे स्वरों ने कुछ सदस्यों को इस बिल का विरोध करने के लिए और उक्सा दिया और कुछ ने तो पंडित जी को भी इसमें खीच लिया आखिर में पंडित जी को अमबेडकर जी से इस बिल को छोड़ देने के लिए कहा सितंबर 25 को इस पर निशकर्ष निकला कि हिंदू कोर्ड बिल के क्लॉज 4 को पार्लेमेंट पास कर देगी और पार्ट 2 जो की मैरिज आक्ट था उसको नहीं स्विकार किया जाएगा अमबेडकर जी इस पूरे विवाद से बहुत आहत हुए और उन्होंने 27 सितंबर 1951 को अपना इस्तीफा प्रधान मंत्री को सौप दिया पंडित जी ने भारी मन से उनका इस्तीफा सुईकार किया और उस सेशन के आखरी दिन उन्होंने अमबेडकर जी से उनकी स्पीच की कॉपी देने को कहा जो वो इस अफसर पर सुनाने वाले थे 11 अक्टूबर को जब अमबेडकर अपना बकाया काम करने के लिए खड़े हुए तो डेपिटी स्पीकर ने उन्हें रुक दिया और कहा कि वो नहीं बोल सकते क्यूंकि उन्होंने अपने स्टेट्मेंट की कॉपी स्पीकर को नहीं दी है इस बात पर अमबेडकर जी को गुस्सा आ गया और वो बिना अपना स्टेट्मेंट दिये पार्लेमेंट छोड़ कर चले गए अमबेडकर जी का धर्मांतरन अमबेडकर जी 1935 से ही अपना और अपने अनुयाईयों का धर्मांतरन कराना चाहते थे हाला कि वो कोई भी धर्म अपनाने से पहले बहुत सावधानी पूर्वक गहन अध्यन कर रहे थे उन्होंने कई धर्मे किताबें पढ़ी बहुत ज़ादा रिसर्च किया फिर जाकर उन्होंने बहुत धर्म अपनाने का निर्ने लिया मई 24 1956 में उन्होंने धर्म परिवर्तन करने की घोशना की जोकि ऑक्टूबर 1956 को होना था इस समय की बीच उन्होंने अपना समय बुध एंड इट्स धम्मा लिखने में लगा दिया अपने दोस्तों से विचार विमर्ष करके उन्होंने महराश्टर के नागपुर में 14 अक्टूबर 1956 को बौध धर्म अपनाने का फैसला किया जहां पर बुध का बहुत बड़ा इतिहास था धर्मांतरन करने के लिए कुशी नगर के भिक्षू चंद्रमनी को बुलाया गया जो उस समय गुरकपुर में थे उस 14 अक्टूबर को दशेहरा भी था बहुत सारे दलित समाज के लोग वहाँ पर अलग-अलग जगह से आते जा रहे थे ये अनुष्ठान या समारो शरद्धानंद पीठ के खुले मैदान में होना था धर्मांतरन की एक रात पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फरिंस किया जिसमें उन्होंने बताया कि वो बहुत धर्म अपनाने जा रहे हैं उन्होंने सबको बताया कि उन्होंने इसलिए ये धर्म चुना क्यूंकि ये भारत की मिट्टी में उपजा है और समय के साथ ये भारत के कल्चर का एक अटूट हिस्सा बन गया है 14 अक्टूबर 1956 के सुभा ही दिक्षा भूमी पर हजारों लोगों का जमावड़ा लगने लगा अमेट सफेद सिल्क धोती और कोट में वहां पर आए भिक्षु चंद्रमनी और चार और भिक्षु वहां इस समारों की शुरुआत करने लगे चणी द्वारा बताये गए पांच वचन अमबिट कर और उनकी पतनी लिया वो कुछ इस प्रकार है किसी को माटना नहीं, चोटीन कर जूट हीं बोलना, अनैतिक संभोग नहीं करना और शराब नहीं ना अगर में उन्होंने भगवान बुद्ध की मूर्टी पर सफेद कमल का फूल चड़ाया और उनके सामने तीन बार नतमस तक हुए उसके बाद उन्होंने जन सभा को संबोधित किया और 22 वचन लिये जो उन्होंने खुद बनाये थे उन्होंने फिर कहा कि मैं हिंदू धर्म छोड़ रहा हूं और ये बोलते समय उनकी आवाज थर-थर आने लगी और उनकी आखें नम हो गई ये उनके लिए बहुत दुखमय समय रहा होगा जब उन्होंने अपने पूरवजों के धर्म को छोड़ा उन्होंने भीड में से उन लोगों को खड़े होने के लिए बोला जो बहुत धर्म अपनाना चाहते थे उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा होगा पर पूरी भीड वहां पर खड़ी हो गई धर्म परिवर्तन करने के लिए उन्होंने फिर तीन समूह बनवाए, पांच वचन दिलवाए और बाईस प्रतिग्या करवाई बहुत सारे अखबारों जैसे इंडियन एक्सप्रेस, बॉम्बे और हितवारा नागपुर ने अम्बेटकर जी की बहुत प्रशंसा की कि उन्होंने भारत की मिट्टी का ही धर्म अपनाया 16 अक्टूबर 1956 को इन्होंने अपनी देखरेख में सामाजिक धर्म परिवर्तन चंद्रपुर में भी करवाया बैरिस्टर राजा भाव खोबरा गड़े ने इनसे आगरह किया था कि वो ऐसा करें वो फिर वहां से नई दिल्ली आ गए अपने दोस्तों और अनुयाईयों के कहने पर उन्होंने चौती वर्ल्ड फेलोशिप आफ बुद्धिस्ट की कॉन्फरेंस काठमांडू नेपाल में भाग लिया उस दिन नेपाल की सरकार ने नैशनल हॉलिडे घोशित कर छुट्टी दी कॉन्फरेंस का उद्गाटन खुद नेपाल नरेश महिंद्र ने लिया उन्होंने वहां पर स्पीच देते हुए कहा कि बहुत धर्म सारे धर्मों में शर्वस्रेष्ट है और बहुत ही महान सामाजिक विवस्था है एक सभा में उन्होंने स्पीच दी कि बुद्ध और काल माक्स दोनों ही एक तरह के थे दोनों के विचारों में बहुत समानताएं थी दोनों ही दुख, दर्द, पीडा, शोशन को मिटाना चाहते थे बस बुद्धिजम और कॉमिनिजम में इतनी ही असमानता है कि कॉमिनिजम अपने उद्देशों को पाने के लिए हिंसा का हाथ थामता है तो वहीं बुद्धिजम अपने उद्देशों को पाने के लिए अहिंसा के मार्ग पर चलता है उनको लगता था कि बहुत धर्म कुछ नहीं होता अगर वो नैतिकता नहीं सिखाता। ये बात सत्य है कि बहुत धर्म में कोई भगवान नहीं होता पर ये कहना गलत नहीं होगा कि भगवान की पदवी नैतिकता ने ले ली है। काटमांडू से लोट कर सारनाथ जाते वक्त बीच में अम्बेडकर जी ने बनारस हिंदू युनिवर्सिटी और काशी विद्यापीठ में स्पीच देते हुए बहुत धर्म के सार को समझाया। लोगों तक बहुत धर्म का उद्देश बतलाया। उनका मानना था कि बहुत धर्म में इनसान खुद के अंदर छुपे सामर्थ और क्षमता को पहचानता है। इसमें हम अपने मन मस्तिश्क को सिखाते हैं कि उसे हमेशा नैतिकता के रास्ते पर चलना है। इनसान बाहरी शक्तियों से बहुत चल लिया। अब समय है कि वो अप ने खुद के बनाई रास्ते पर चले। बहुत धर्म में मनुश्य अपने कर्मों को खुद संभालता है। खुद उसे जज करता है और खुद ही उसे सुधारता है। फिर कौन ब्राम्हन है, कौन क्षत्रिय है, कौन वैश्य है और कौन शूद्र इसका पता लगा पाना असंभव हो जाता है। उनकी नजर में सब एक हो जाते हैं। बहुत धर्म में कोई बड़ा या छोटा नहीं होता, सब एक समान भिक्षू हो जाते हैं। अंबेडकर जी के आखरी दिन अंबे छोड़ने का प्लान बनाया, पर किस्मत को कुछ और ही मनजूर था। 6 दिसंबर 1956 के सुबह जब उनकी पत्नी उन्हें उठाने गई तो पता चला कि अंबेडकर जी नींद में ही स्वर्ग सिधार गए थे। 26 अलिपूर रोड दिल्ली जहां पर अंबेडकर जी रहा सुर्धांजली देने पहुंचे। उनके निवास्थान से ही उनकी शव यात्रा निकली और दिल्ली एरपोर्ट तक आते आते रात के 9 बज गए थे। रास्ते में सब लाइन से खड़े होकर उनका नम आखों से अभिवादन कर रहे थे। जो प्लेन उनको दिल्ली से ला र अंबे की सारी मिलें, फैक्ट्रियां, रेलवे वरक्शॉप, डॉक्स सब ने अपना काम बंद कर दिया। यहां तक नागपूर और शोरापूर में भी सारा काम रोक दिया गया था। अंबेडकर जी का पार्थिव शरीर ट्रक में दादर हिंदू शवदागर हिलाया अंबेडकर की चिता को उनके बेटे यश्वंत ने शाम के साड़े साथ बजे बहुत धर्म के विधिविधान के साथ अगनी दी। आचारे पी के अत्रे जो बहुत ही मशूर प्लेराइट और फिल्मेकर थे। उन्होंने बहुत ही मार्मिक स्पीच दी। सभी पार्टी के लीडरों ने उनको शद्धांजली प्रस्तुत की। पंडित नहरू ने पार्लेमेंट में कहा कि आने वाली पीड़ी उन्हें गरीब और शोशत समाज के विध्रोही के नाम से जानेगी। इसके आगे पंडित जी ने कहा कि अंबेडकर जी ने भारत सरकार के लिए बहुत ह निर्मान संबंधी कारे किया है। इन्होंने पार्लेमेंट के कारे को एक दिन के लिए स्थागित करने का निर्ने लिया। बॉम्बे की राजी सरकार ने अंबेडकर जी के जन्म दिन को सारवजनिक अवकाश घोशित कर दिया। और जहां पर अंबेडकर जी ने दिक्षा से सराबोर थी। अंबेडकर जी के अनेक रूप थे। बहुत ही अनुशासित व्यक्ति होने के साथ साथ वो बहुत ही निडर और साहसी थे। दलित और असपर्श परिवार में जन्म लेने के कारण उन्हें बहुत निरादर और संगर्शों का सामना करना पड़ा पर वो भी नहीं बोलते थे। शायद उनकी परवरिश इतनी अच्छी थी कि वो बहुत विनम्र थे। उनमें इतनी अदम्य इच्छा शक्ति थी कि उन्होंने विश्व के सर्वोत्तम शेक्षिक संस्थानों जैसे अमेरिका, इंग्लेंड और जर्मनी से अपनी तालीम हासिल की। उन्होंने अपने जीवन के कई साल पश्चिम सभिता में बिताए पर फिर भी वो अपनी मात्र भूमी से ताउम्र जुडे रहे। उनकी लेखनी, उनकी स्पीच, विविधता से परिपूर्ण थी। उनके आजाद भारत का सपना, उनके विचार, उनके कार्य बस एक बात क ही इशारा करते थे कि वो बहुत बड़े देश भगत थे। उन्होंने कभी भी घरत रास्ते पर चलना नहीं सिखाया और ना ही वो खुद चले थे। उनके दिल में एक विद्रोह था शोशत समाज के हक के लिए पर वो कभी भी उनकी लेखनी और स्पीच में जाहिर नहीं ह हुआ। विद्रोही होने के साथ साथ वो बहुत ही विनम्रस अभाव के थे। उन्हें ये ग्यात था कि उन्होंने जो भी अपने जीवन में हासिल किया है वो कितने संगहर्शों के बाद उन्हें मिला था। इसलिए कभी-कभी वो असहिश्णू भी नजर आते थे। उन्ह पंडित नहरू और बाबा साहिब हमेशा समय से आगे सोचते थे और समय से आगे काम भी करते थे वो अपने काम में कभी-कभी अधीर और बेचैन हो जाते थे क्योंकि उन्हें पता रहता था कि उनके आगे जो कारे है वो कितना बड़ा और चनोती पूर्ण है और उसे जल्द से जल्द खत्म करना होगा पंडित नहरू और बाबा साहिब दोनों ही अकेले रास्ते बना कर चलने वाले वेक्ती थे दोनों के ही पास अपने परिवार के लिए बहुत थोड़ा वक्त था क्यूंकि वो अपना सारा समय देश के नाम पर नियोचावर कर दिया करते थे अमबेटकर जी ने आगे की आने वाली पीडियों पर जो उपकार किया है उसका कर्ज शायद ही कोई उतार पाएगा जिसके लिए देश हमेशा उनका रिणी रहेगा आईए एक नजर डालते हैं उनके जीवन की प्रमुख पहलूओं और विचारों पर अब तक आप लोगों को पता चल गया होगा कि अमबेटकर जी ने अपनी प्रारम भी पढ़ाई लिखाई कितने संघर्षों से की भारत से बाहर जाकर भी उनका संघर्ष खत्म नहीं हुआ वो बताते थे कि गरीबी के चलते वो बस एक कपड़े में स्कूल जाया करते थे वहाँ पर उन्हें पीने का पानी तक नहीं मिलता था अगर वो प्यासे भी होते थे तो उन्हें पानी का नल छूने की इजाज़त नहीं थी एल्फिंस्टन कॉलेज बॉम्बे में भी उन्हें अस्परशता का सामना ही करना पड़ा उन्हें संस्कृत नहीं पढ़ने दी गई क्योंकि वो एक अस्परश समाज के थे हाला कि वो अपनी द्रिड संकल्प और कठिन परिश्रम से संस्कृत के स्कॉलर बने उनके व्यक्तित्व का दूसरा रूप जिम्मेदारी और निष्ठा से भरा था वो हमेशा से ही अस्परशता के अभिशाप से हर व्यक्ति को बचाना चाहते थे और इस कूपरथा को जड़ से उखाड फेंकना चाहते थे उन्होंने खुद निरादर और बेजिती का सामना किया इसलिए उन्होंने बहुत सारे लुभावने प्रस्तावों को ठुकरा दिया था और अपना सारा समय गरीब और शोशत वर्ग के लोगों को मानसिक, सामाजिक और राजनैतिक अधिकार दिलाने में लगा दिया था अम्बेटकर जी का मानना था कि जब दलितों की उन्नती होगी तब ही इस देश की भी उन्नती होगी असपर्श समाज वर्नाश्रम का खात्मा करना चाहता था और ऐसे सिध्धान्तों का अहवाहन करना चाहता था जिससे उन्हें जन्म से नहीं अपितु कारे से जाना जाए असपर्श लोग अंबेटकर जी पर आँखें मूंद कर विश्वास करते थे क्योंकि उन्होंने अंबेटकर जी में उगता हुआ सूरज देखा था और उन्हें ऐसा लगता था कि उनके अंधकार भरे जीवन में बस वही सवेरा ला सकते हैं उनकी लिखावट और उनकी स्पीच उनके तर्कवादी होने का सूक्ष्म प्रमान है जब तक के उन्हें कारण और तर्क नहीं दिखाई देता तब तक उन्हें संतुष्ट करपाना मुश्किल या नाममकिन था उन्हें अंधविश्वास, रसमे और रिवाज पर बिलकुल भी भरोसा नहीं था उनके नेचर या फिर उनकी ट्रेनिंग की वज़ा से उन्हें असंक्षिप्त और अस्पष्ट होने से नफरत थी वो बिलकुल भी बरदाश्ट नहीं कर पाते थे इसी लिए उनकी कुछ स्पीचों या स्टेट्मेंट में बोले जाने वाले शब्दों से हमारी समवेदनाएं आहत हो जाती है क्योंकि वो बहुत साफ और स्पष्ट शब्दों में बाते करते थे सच्चाई का साथ देते थे फिर चाहे अगले को वो बात बुरी ही क्यों न लग जाए एक और खासियत उनके अंदर मौजूद थी और वो था उनका देश प्रेम और समर्पन ऐसा देखा गया कि उनके सामाजिक और राजनैतिक कारियों में कभी भी अबमेडकर जीने देश की भलाई के विरुद कोई भी काम नहीं किया है उनके दिल में हमेशा ही देश की उन्नती और विकास की ही बाते थी इसके विरुद वो कभी भी नहीं गए उनका सर्वोपरी कर्म और धर्म देश को तरक्की के रास्ते पर लाना था असपरशता, गरीबी, लाचारी को दूर करके वो देश को अन्य देशों के बराबर लाना चाहते थे उसे इस काबिल बनाना चाहते थे जिससे देश पूरी दुनिया में सर्वश्रेष्ट कहलाए उस पर कोई भी आँख उठाने से पहले दो बार सोचे अपना समय, अपनी सेहत तथा अपना दिमाग सब कुछ हमबेडकर जी ने देश के नाम कर दिया इसके लिए उनके पास अपने परिवार के साथ बिताने के लिए दोक्षन भी फुरसत के नहीं थे आज हमारे पास जो भी समविधान है वो बस अमबेडकर जी की देश भक्ती और उनके देश प्रेम की निशानी है उनकी स्पीच और उनके दोरा लिखी गई किताबें उनके देश प्रेम का ही प्रतीक हैं वो हमेशा से ही जाती विरोधी थे इसी लिए नहीं के वो एक दलित परिवार में पैदा हुए थे बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें लगता था कि जाती वाद ही देश को तोड़ने का कारण बनेगा उनका मानना था कि आप जाती वाद की आधार शिला पर कोई भी नीव नहीं रख सकते क्योंकि वो हमेशा डगमग होगी और एक दिन आपकी इस आधार शिला पर बनाई हुई बिल्डिंग जरूर ही ढह जाएगी बलकि अगर हम इस देश की आधार शिला योग्यता और क्शमता के उपर रखें तो जरूर ही वो अटूट होगी और लंबे समय तक चलेगी उनका कहना था कि समाज में पहले शोशन और दुख का एक कारण जातिवाद भी है ऐसे हमें कुछ भी हासिल नहीं होगा बलकि हम दो कदम पीछे और अंधकार की और अगरसर होते जाएंगे जातिवाद सदा से ही अभिशाप था और धीरे धीरे करके इसने अपने समंदर में बहुत कुछ निगल लिया अमेटकर जी वीर पूजा के विरुद थे ना तो वो खुद करते थे और ना ही अपने अनुयाईयों से कहते थे कि वो करें उसका कारण ये था कि जब लीडर अपनी जनता का विश्वास खो देते हैं और उनका कोई भी लीडर ना होने पर वीर पूजा उन्हें लाचार बना देती है उनका कहना था कि कठिनाईयों के समय पर खुद पर निर्भर रहने के बजाए अपने लीडर का मुह देखते हैं कि वो आए और हमें दुखों से दूर करे जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए हमें अपनी कठिनाईयों और दुखों को खुद से लड़ना होगा कोई और आकर हमारी सहायता क्यूं करेगा जब तक कि हम लोग खुद काबिल है हमें खुद की सहायता खुद ही करनी होगी वो अपने अनुयाईयों से कहते थे कि मैं चाहता हूँ आप लोग सिर्फ मुझ पर निर्भरना रहें अपना खुद रास्ता बनाएं और खुद उन रास्तों पर चलिए व्यक्ति को महान बनने के लिए कई त्याग करने पड़ते हैं कई बार ऐसी परिस्थिती का सामना भी करना पड़ता है जब लगता है कि सब खत्म हो जाएगा अब इसके आगे और क्या निरादर, संगर्ष और ऐसी कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है जो आपको अंदर तक तोड़ देती है और ऐसी ही सैक्डों संगर्षों का सामना बाबा साहिब ने किया पर फिर भी सका रात्मक्ता, साहस और द्रह इच्छा शक्ति को बनाए रखा तब जाकर वो एक महान व्यक्ति बन पाए हाला कि उन्हें कभी नहीं लगा कि वो कुछ ऐसा कर रहे हैं पर ये तो कोई तीसरा व्यक्ति ही बता सकता है जो दूर से देख रहा हो जन से पहले ही अंबेडकर जी के माता पिता को ये भविश्यवानी हो गई थी कि उनका पुत्र भारत का नया इतिहास लिखेगा और ये सत्य भी साबित हुआ ता उम्र अपने उद्देशियों और उसूलों पर खड़े रहना ये कोई साधारन विक्ति नहीं कर पाएगा खास कर तब जब विशम परिस्थितियों की बात हो किसी के आगे ना जुकना शोशत समाज के लिए आवाज उठाना लोगों को अपनी लड़ाईयों को लड़ने के लिए प्रेरित करना अगर ये सब अम्बेडकर जी को महान नहीं बनाता तो और क्या बनाएगा उनके कारियों के लिए मरणों परांद उन्हें भारत रत्न का 1990 में पुरसकार भी दिया गया अम्बेडकर जी ने चटानों को खोद कर उनके पीछे आने वाले लोगों के लिए रास्ता आसान बनाया है एक पुत्र यश्वन्त को छोड़ कर उनके सभी पुत्र और पुत्री की मृत्यू हो गई थी और ऐसी स्थिती में भी उन्होंने अपने मनुबल को नहीं तूटने दिया जहां और भी उन्हीं के साथ ही अपना अपना जीवन सुखमें बिता रहे थे वहीं पर बाबा साहिब संगहर्शों में जीकर अपना नाम इतिहास के हाथ पर गुदवा रहे थे अंत में हम उनकी जीवनी दो पंक्तियों में खत्म करते हैं और वो इस प्रकार हैं कि पिनका तिनका जोड़कर उम्मीद जगाएंगे और आने वाली पीड़ी का हम गोंसला बनाएंगे